कि अभी हम लाइव कनेक्ट हो गए एक बार मुझे फटाफट से बता दीजे लाइव कनेक्ट हो गए क्या कर जो मैंने पढ़ाया था वह आप लोगों ने अच्छे से रिवाइस किया था एक बार अब बीडियेफ तो मैंने सहरे करी दिया था टेलिग्राम पे तो आप लोगो अब पढ़ा था वह आप लोगों ने रिवाइस किया तो जब निकाल देता हूं कि बाद मुझे बताए कर जो मने पढ़ा था वह रिवाइस किया था आप लोगों ने बॉर्णिंग एवरिवन करें आज की ग्लास बॉर्णिंग एवरिवन दिव्या जी कोई टेंसन की बाद नहीं जिस भी बच्चे को लिंक नहीं मिलें इसलिए हम यूट्व में एक दो क्लास ले रहें एक दो सेशन ले रहें ताकि करने वाले ठीक हैं तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट कर सकते हैं मेरे ख्याल से आज की क्लास हम सुरू करते हैं आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं और आज हम कंटीन्यू करेंगा आपको याद दिला दू पिछली क्लास का बस छोटा सा रिविजन में आपको कराऊंगा जो पिछली क्लास में मैं आपको पढ़ाया था पिछली क्लास में आपको यादे में आपको क्या पढ़ाया था मैं annual cost हमारा 90,000 रुपीस लगे और हमने देखा था कि tax rate हमारा 30% है तो ऐसे situation में यह बताना था कि project viable है भी या नहीं है तो हमने किया किया था हमने कहा था मैंने दो alternative सिखा था second alternative भी हम discuss करते हमने देखा था कि initially हमारा 5,000 रुपीस इन्वेस्मेंट लग गया एन्वल रेवन्यू हमारा 250,000 रुपीस कोस्ट हमारा 90,000 रुपीस इंकर हो रहा था और depreciation हम क्यों माइनस कर रहे थे ताक उसका tax benefit हमें मिलेगा depreciation के जरी यानि 5,000 रुपीस जो हमने लेगा तो हम depreciation को माइनस कर देते थे 1,000,000 रुपीस ताकि टेक्स benefit ले सके तो यह माइनस करने के बाद जो PBT आ रहा था उस पर हमने टेक्स दिया और उसके बाद वापस हम depreciation जोड दे रहे थे इसी के साथ हमने cash flows निकाला तो हमारे इसी के साथ हमारा cash inflow जो future में हमारा cash inflow हो रहा है उसको हमारे cost of capital जो हमारा 50% required rate है उससे हमने पुल किया और हमें पता चलिए NPV positive है नेगेटिव है हमने देखा NPV negative आ रहे है और हमने कह दिया project to not be accepted मैंने आपको समझायत है कि NPV 0 भी आएगा अगर तो भी हम project को accept करेंगे जीरो भी आएगा तो project को accept करेंगे NPV 0 का मतलब यह जितना आपका required rate है वह एची होगर आपका तो वहाँ पर भी project accept होगा और यहां पर हमने देखा था कि 15% अगर आपका required है तो project accept नहीं करोगे लेकिन किसी का अगर required 12.954% यहीं 13% तक अगर आपका required होता तो आप project को accept कर लेते हैं यह हमने देखा था अभी इसी टैप की question में मैं क्या करूँगा को आपको बतान को एड़ाउन करूंगा inflation concept में क्या करेंगे करेंगे inflation क्या होता है पहले तो मुझी यह बताई कि मैं jon क्या होता है सब को पतें इंफलीशन के मतलब पहलिए डिसकार वो तो इक बार यहां सब्चारिक हे नीएं समझाओंगा फिर आपको सर्वीस का प्राइस हैं तो फ्यूचर में नहीं होगा भूट इसका दाव बढ़ जाएग गुड से सेम रहेगा गुड और सरवीसी सेम रहेगा बस क्या होता है प्राइस होजाता प्राइस बदल जाता अपको याद होगा पहले के जमाने में एक या दो रूपया में हमें समूसा मिल जाता था मुझे आदे जब मैं बच्पन में था ना तो बच्पन में एक रूपय में समूसा मिल जाता था यह दो रूपय में समूसा मिल जाता था आज की डेट में एक समूसा 20 रूपीस का आता है 20 रूपीस 15 रू फ्यूचर में वो नहीं होगा फ्यूचर में बढ़ भी सकता है घटने का मतलब होता है डिफलेशन बढ़ने का मतलब होता है inflation यूजरी हमारी country जो है और maximum countries में inflation ही होता है च्यूकि deflation उससे भी जादा खराब है उसके बार में अभी डिसकस नहीं करेंगी inflation मतलब prices of goods and services का increase होना that is what inflation अब ये क्यों होता है ये भी थोड़ा सा जान लो ये क्यों होता है आप सोचो इसके पीछे बहुत सारे factors one of the factors is demand and supply जैसे कि for example आप मेरी बात सुनिए मान लिजे for example मैंने mobile phone का मैं manufacturing करता हूँ मैंने total मेरी capacity है total mobile phone manufacturing करने की मानलो thousand units thousand units की मेरे capacity है mobile phone manufacture करके supply करने की अब मेरे mobile phone जोगे ना उसकी demand बहुत जादा आ रही है मैं manufacture कर रहा हूँ thousand units पर demand है 5,000 units 10,000 units की demand है तो सुझो supply है only thousand units बट demand है कितनी 5000-10,000 unit की demand है ऐसे situation में मैं क्या करूँगा पता है मैं उसकी price को बढ़ा दूगा मैं बोलूँगा क्यूंकि मैं demand को तो मीट नहीं कर पा रहा है तो जैसे जैसे मैं price को बढ़ाऊंगा क्या पता हुसके demand कम होती जाएगी और कम होके क्या पता है parallel हो जाएगी तो हम जब भी आप देखने मार्केट में demand जादा होता है supply कम होता है वहाँ पर आप देखने आप prices बढ़ने लगते जैसे अगर आप mangos वगेरा दिखोगे जब season आता है ना पूरा पिक season होता है तो उस वक्त mangos का दम बहुत सस्ता होता है मुझे पता है 50 रुपीज 60 रुपीज किलो में हम खरीद लेते हैं पट वही जैसे season जानने का मतलब supply कम होना और demand जादा होता हो उसके तो उस वक्त वही mango 500 या 600 रुपीज तक भी पहुंच जाता है उसकी वल्लू बढ़ जाती है एक तो major factor यह है कि अगर आपका demand जादा है supply के comparison में तो usually वो product या फिर वो services का दाम बढ़ जाता है उसका price बढ़ जाता है जिसे विराड कोली को देख लो विराड कोली का advertisement वगेरा में आप देखो उसकी demand जादा है वो जितनी supply नहीं दे पार उससे demand जादा है तो प्राइस भी अच्छा खासा मोटा लेते हैं तो यह एक चक्कर inflation का future में किसी भी चीज़ का product वगेरा का demand बढ़ेगा तो वो क्या करेंगा उसके price बढ़ा देंगे तो automatically जो product आज हमें जिस price पे मिल रहा है वो future में हमें जादा price देना पढ़ता है उसका दाम जादा बढ़ जाता है एक यह reason है दूसरा और reason है cost अगर मालों आपका raw material वगेरा का cost अगर आपका बढ़ जाएगा तो automatically prices का दाम बढ़ जाएगा या फिर one of the best example है oil आप सोचो अगर सरकार मालीजे तेल का दाम बढ़ा देगी जिस Comm verb होता है एक जगा से दूसरे जगा में गोज वगेरा होगा तो उन सब में क्या लगता है oil लगता है तो जो ऑल से अगर वो पेट्रोल डीजल वगेरा का दाम अगर سरकार बढ़ा दीगी अगर पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ जाएगा तो अगर ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगा और अगर ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगा तो अगर ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगा तो अगर आपका क्या होता है प restrictions लगा दिया कुछ-कुछ restrictions के चलते क्या होता है आपका जैसे इंपोर्ट वगेरा पर restrictions लगा दिया तो उसके चलते बहार से इंपोर्ट नहीं हो रहे है जितना आप घर के अंदर इंडिया में manufacture करो उतना गई supply हो रहे है तो उसके चलते भी क्या होता है prices बढ़ जाते मैंने कुछ-कुछ examples देखके आपको यह तो समझा दे कि inflation का मतलब क्या यानि basically अब आपको एक्जाम के लिए क्या ध्यान में रखना है कि सर अगर मालीजे future में same goods and services का price future में बढ़ जाएगा that is what inflation अब inflation का मतलब हमें समझ में आया तो अब हम क्या करते कि example लेते हैं चलो example के तोर में मालों में काम करता हूँ मैं mobile का example लेता हूँ माल लीजे for example आज mobile के बार में बात करते है mobile का current price हुए है को 50,000 रुपीज है यह बिचलो 55,000 रुपीज है mobile का current कि 55,000 रुपीज करेंट प्राइस है mobile का मालों एजूम करो देर इस नो inflation एजूम करते हैं देर इस नो inflation एजूम करते हैं कोई भी प्रकार का inflation नहीं है और interest rate है माल लीजे interest rate है 10% अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ जीरो तियर फिरस्ट यर मुझे एक बात बताओ यह जीरो तियर है फिरस्ट यर है फिरस्ट यर अगर आज मैं खरीता हूँ mobile तो मेरा 55,000 रुपीस लगेगा अगर मैं लोग को inflation नहीं होगा तो फिरस्ट यर के बाद खरीदूँगा तू भी मेरे 55,000 रुपीस नहीं होगा अगर कोई भी inflation होगा मैं मोबाइल खरीदना चाहता हूँ आज मैं मोबाइल खरीदूंगा तो भी 55,000 लगीगा फॉर्स यर में मोबाइल खरीदू तो भी 55,000 लगीगा तो मैंने क्या सूचा मतमालों मेरे पास रुपीशन पैसा नहीं है मेरे पास आज कितना पैसा पतलğ है आज मेरे पास 50,000 लुपीज है अगर मैं इसको बेंग में इन्वेस्ट कर दूँ तो एक साल की बात मुझे कितना मिल जाएगा 50,000 रुपीस मेरे पास आज एक साल की आद मुझे कितना मिल जाएगा 50,000 मेरा principal amount तो मिलेगा plus मालो bank मुझे 10% interest दे देगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा 55,000 आ जाएगा और मैं क्या करूँगा एक साल के तो मैंने क्या सोचा मैंने सुचा आज तो नहीं खरीता हूँ क्योंकि आज मेरे पास sufficient पैसा नहीं है मैं काम करूँगा 50,000 रुपीस को आज invest कर दूँगा एक साल के लिए और एक साल के बाद 55,000 रुपीस में मैं क्या करूँगा अपना mobile खरी लूँगा बात खतम और मुझे 10% इंटरस मिल जाएगा तो मुझे मेरे पास जो आज पैसा है उस पे मुझे कितना परसन रिटन चाहिए हमने यह देखा हमें उसमें रिटन चाहिए 10% का रिटन चाहिए 10% का रिटन चाहिए और इंटरस रिटन चाहिए 10% तो उस इसाफ से अगर आप लॉजिकल एक और ची सोच होता आप ऐसे भी सो सकते हो फर्स्ट चेर में अगर हम मुझे खरी देंगे तो 55,000 रुपीस हमारा क्वास्ट लगेगा और उसके लिए आज हमें इंवेस्ट केतना करना पड़ेगा 10% उसमें से इंटरस निकाल दो आज हम 50,000 रुपीस इंवेस्ट करेंगे 10% इंटरस में हमारी कमाई हो जाएगे 55,000 रुपीस हमारा मुबाई मिल जाएगा तो अब यहाँ पर हमने यह सिखा है कि मोबाईल का प्राइस में कोई चेंज नहीं होगा मालू यह हमने एजूम किया कि कोई इंफ्लेशन नहीं है यहाँ पर भी मोबाईल का प्राइस जो है 55,000 है और यहाँ पर भी मोबाईल का प्राइस जो है 55,000 है यह हमने देखा ठीक है अब एक बात बताओ यह interest rate ही हमारा required बन गया interest rate ही हमारा required बन गया अब आगे अगर हम another example देखे मालो for example वापस से mobile price आज today फिफ्टी थाउजन रुपीज आज mobile का price है तो फिफ्टी फाइब लेता हूँ आज mobile का price फिफ्टी फाइब थाउजन है और इस पर inflation होता है मान लिजे inflation 5% every year आपका inflation होता है तो अब बताओ एक्सपेक्टेड मोबाइल price after one year क्या 55,000 रहेगा अफ्टर वन येर क्या 55,000 रहेगा आप मुझे बताइए अगर अगर mobile का price 55,000 आज है inflation हर साल 5% होता है तो अब बताइए mobile का price एक साल के बाद 55,000 होगा नहीं mobile का price बढ़ जाएगा क्योंकि inflation क्या करता सब भी goods and services का दाम बढ़ा देता है तो आज अगर 55,000 में मॉबाइल भी कर रहा है तो आपका expected है कि एक साल के बाद mobile का price कि आओगा 55,000 प्लस 5% of 55,000 यह नहीं कितना आएगा 55,000 ट्वेंटी 750 आएगा तो यहां पर हम लीग सकते हैं 55,000 फिर चलो 55,000 प्लस 5% कर रहा है 55,000 प्लस 5% 55,000 प्लस 5% 57,750 यह यह expected हमारा mobile का price अब अगर मैं सेम चीज बोलू है जीरो तियर और फरस्टियर मेरी बात ध्यान से सुनो हमने यहां पर क्या दिखाता हूं कि 50,000 रुपीज अगर हमारे पास इन है 10% जो इंट्रस रेट है वह हमें रिटन चाहिए हम 55,000 में mobile खरीद लेंगे तेम यहां पर हम बोलते कि इंट्रस रेट जो हमाहे 10% की रिकॉररे एक वहीं रहेंगा आगए Size के नहीं को इंफ्लेशन होने से आपका इंट्रस रेट भी बढ़ जाएगा आपको रिक्वाइर्मेंट भी ज्यादा चाहिएगा है ना रिक्वाइरेट यानि इन्फ्लेशन के चक्कर में क्या होता है बाकी जो बॉंड्स वगेरा यह सब रहते हैं उसकी भी रिटरंस बढ़ जाती है इ तहां पर मुझे मेरा आपका एड्जेस्टेड रेट क्या होगा इंफ्लेशन एड्जेस्टेड इसे हम क्या कहते हैं इंफ्लेशन एड्जेस्टेड इंट्रस रेट आप मुझे सिंपल सी बात बतो पहले मैंने देखा था कि 50,000 रुपीस मेरे पास है एक साल मैं 10% इसा कर नहीं सकता अब तो मैं ऐसा कर नहीं सकता मुझे जादा रेट चाहिएगा क्यों कि इंफ्लेशन भी होगा तो मुझे कितना चाहिएगा मैं बोलूँगा कि पहले जो मेरे रिक्मेंट है 5000 अब मेरे रिक्माणेट है मुझे 7750 कमाना पड़ेगा क्योंकि 50,000 को बजरो डिवाइट बे 50,000 या रह 15.5% तो इसने मैंने क्या सीखा इसने मैंने ये सीखा इंटरेस रेट अगर विदाउद इंफलेशन 10% है अगर इंटरेस रेट विदाउद इंफलेशन 10% है इंटरेस रेट मैं और इसको वेरिफय करके समझाऊँगा टेंसन आलो विद इंफलेशन और 5% अगर 5% का इंफलेशन होगा तो कितना होगा 15.5% होगा 15.5% होगा यह हमने देखा तो आप बोलोगे सर एक चीज़ तो दिमाग में समझ नहीं आया 10% चलो ठीक है इंटरेस रेट था इंफलेशन 5% का हुआ तो 10 प्लस 5 तो 15% होना था बट यहां पर यह क्या होगा सर यह तो 15.5% होगा यह तो हजम ही नहीं हो रहा है समझ ही नहीं हा रहे क्या हो रहा है क्योंकि 10% अगर आपका इंटरेस रेट है 11% का इंफलेशन है तो हम यह समझ में आता कि 15% होना चाहिए मैं आपकी बात से सहमा तो मैं अगरी करता हूँ चलो मैं इसको समझाता हूँ आपको देखो मैं इसको समझाने के लिए लेता हूँ मालो 0-3 और यह है 1st year अब मुझे बताए यह 0-3 में क्या होगा प्रिंसिपल होगा माल लीजे रुपीज हंड्रेड का 100% रुपीज हंड्रेड का प्रिंसिपल होगा तो 1st year में क्या होगा 1st year में आपका प्रिंसिपल भी होगा रुपीज हंड्रेड का एगरी लेकिन 1st year में प्रिंसिपल के सासर interest component भी होगा मैंने आपको समझाया था future में interest component भी होगा 10 रुपेस का 10 रुपेस का interest component भी होगा यह मैं पता zero tier में सिर्फ principal होगा और first year में principal के साथ-साथ interest भी होगा अब मुझे बताई zero tier में तो inflation की बात ही नहीं है क्योंकि आज का जो price है वही रहेगा inflation कब होगा future में होगा future में आपका जब inflation होगा इसका मतलब ही कि purchasing power घड़ जाना तो inflation थोड़े ना किसी का नाम में लग किसी particular item में होता है inflation तो सभी चीज में होगा तो आज मेरी बात सुनो हूं आज अगर मेरे पास 100 रुपीश है 100 रुपीश में जो मैं समान खरीद सकता हूं फ्यूचर में उतने में मैं 100 रुपीश में वो समान नहीं खरीदता हूंगा क्योंकि future में inflation होगा inflation बताई क्या सिर्फ यह 10 रुपीश इंट्रेस में inflation बढ़ेगा यह 100 रुपीस में भी inflation बढ़ेगा मतलब मेरा कहने का मतलब ही entire 110 रुपीस में तो inflation आएगा entire 110 रुपीस में inflation आएगा यहने कहने का मतलब inflation इसमें भी बढ़ेगा inflation इसमें भी बढ़ेगा जो 100 रुपे का समान है inflation 5% होने के बाद आपका कितने का समान बन जाएगा यह जो 100 रुपे का समान है यह पता कितना बन जाएगा 105 बन जाएगा 5% inflation लगा दो 5% inflation लगा दिया 100 रुपेस में 5% inflation लगा दिया 105 हो गया और यह जो 10 रुपेस का समान है इस पे भी मैंने क्या-क्या 5% inflation लगा दे ये कितना बन जाएगा तो जो 10 रुपीस का interest जो मुझे मिलेगा मतलब in future मुझे जो ये 100 रुपीस principle मिलेगा उस पे भी inflation लग जाएगा और in future जो मैं 10 रुपीस का interest कमाऊँगा इस पे भी inflation लग जाएगा यही दोनों चीज़ अगर 0-3 में होता तो inflation नहीं होता बट आगे जाके दोनों में inflation चड़ जाएगा और इस पे 10 रुपीस पे 5% inflation लगाओगी तो ये 10.5 हो जाएगा तो आप देखिए inflation का adjustment कितना हुआ आप मुझे बताइए आप देखिए यहाँ पर increase due to inflation कितना हुआ तो रुपीय 100 रुपीस बन गया 105 पाइब रुपीस आपका inflation प्रिंसिपल में inflation adjust हुआ और interest में भी 0.5 का adjustment हुआ ये बन गया 15.5 sorry 5.5 तो वही तो मैंने ये कहा कि 10% जो interest था वो आगे जाके 15.5% बन गया मलब 5.5% extra बड़ा कैसे बड़ा principle में 5% बड़ा और interest में 0.5% बड़ा दोनों में inflation लग गया पूर मिला के 5.5% हो गया आप ऐसे भी समझ सकते हो आप ये समझो देखो मैं आपको बता देता हूँ 0-3 में 0-3 में आपकी value अगर 100 है तो first share में हमें पता है आपकी value क्या होगी 100 plus 10% और 100 equal 110 है तो ये 110 में हमारा क्या होगा पता है इस 110 में हमारा 5% inflation चढ़ जाएगा 100 में नहीं चढ़ेगा 110 में 5% inflation चढ़ जाएगा और 110 में 5% inflation चाड़ जाएगा मतलब 115.5 हो जाएगा यह आप देख सकतो हूँ 100 रुपीज का जो value है वो आगे 115.5 हो जाएगा यह निए 15.5% का inflation और या फिर आप ऐसे भी बोल सकतो और आप ऐसे लिखतो 0 tier है 1st tier है एक दा मच्छे से समझ लो मालों मैं 1 रुपीज लेता हूँ बता 1 रुपीज अगर कोई value है 1.10 बन जाएगा तो इस 1.10 में 5% inflation चड़ा हूँ है ना तो आप कैसे लिखोगे 1.10 into 1.05 लिखो यह जाएगा 1.155 यह नि 15.5% और यह फिर आप लिखो 1.10 प्लस 5% inflation जाजाएगा 1.155 यह आपका 15.5% आपका हो जाएगा अग्जेस्टेड इंफ्लेशन अग्जेस्टेड इंट्रस्टेड एक रुप्या बन जाएगा 1.155 यह नि 15.5% वन आपका 1 रुपी बन जाएगा 1.155 यहने का मतलब साफ है 10% interest जो चढ़ रहे है वो थो ठीक है 10% तो चाहिए हमे हमें inflation भी चाहिए inflation इस 1 रुपी में भी चढ़ेगा और यह 0.10 interest में भी चढ़ेगा दोनों में inflation चढ़ेगा और inflation एड़च्ट करके हम बता देंगे हमारा क्या interest rate होगा अब आप मेरे साथ participate करना example के दो अब हम फटा-फट से करेंगे मुझे आप बताईए point number one में माल लिजे interest rate without inflation माल लिजे 9% है inflation माल लिजे 4.5% है तो आप मुझे बताओ therefore interest rate चलो इबार 4.5 में लेता है इबार में 5% है 4% लेता हूँ therefore interest rate with inflation क्या होगा सबसे पहले आप यह समझो कि 1 रूपी जो है वो आगे एक साल बाद 1.09 होगा सबसे पहले तो आप यह लिखे 1 रूपी जो है वो 1.09 होगा और future में inflation यह principal 1 रूपी में भी बढ़ेगा यह 9% 0.09 interest में भी बढ़ेगा तो inflation कितना बढ़ेगा 4% इंटू 1.04 लिख दीजिए या फिर आप लिख सकते हो 1.09 प्लस 4% तो नो आप कर सकते हो तो कितना आएगा आपका 1.09 इंटू 1.04 1.1336 that is 13.36% निकाल लिए मैं एक और करवात हूँ पिर हम आगे बढ़ेंगे interest rate without inflation interest rate without inflation हम लेते चलो 12% हम लेते inflation हम लेते 6.5% तो therefore आप मुझे बताइए आप participate किजिए और मुझे बताइए अभी यहाँ पर क्या होगा आप मुझे participate करके बताइए कि यहाँ पर आपका क्या होगा interest rate including inflation क्या होगा इंक्लोडिंग inflation adjustment inflation adjustment को करके क्या होगा इस बार मैं नहीं बताऊँ आप मुझे बताऊ 12% interest है तो आप सबसे पहली यह समझेए सिर्फ 12% में यह 6.5% ही चड़ेगा वन रूपी का जो principal component है उसमें भी inflation होगा 0.12 का interest है उसमें भी inflation होगा दोनों में inflation चड़ेगा अगर मैं value की बात करो मैं आगर आज एक रुपया लगाता हूं invest करूँगा तो मुझे future में 1.12 चाहिए और वो 1.12 में मुझे क्या चाहिए इंफलेशन चाहिए तो that means what यहाँ पर मैं लिखूँगा 1.12 आप तो सबसे पहले यह लिखोगे मतलब 1 रुपी में भी मुझे principal component में भी inflation चाहिए और 0.12 है ना जो interest component है उसमें भी मुझे inflation चाहिए दोनों में inflation होगा तो 1.12 लिखा मैंने 1 और 0.12 दोनों में कितना चाहिए गा 1.065 लिख दो और या फिर आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते और 1.12 plus 6.5 कितना आ रहा है सबने participate के 19.28 परसेंट जो 1.1928 आएगा that is 19.28 परसेंट आएगा कितना मज़ा आ रहे है चलो बहुत मज़ा आया हमने inflation को अच्छे से समझा और अब हम क्या करेंगे जब हमने inflation को अच्छे से समझ लिया है अब मैं एक example कराऊंगा हमारा ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सो एक example लेते चलो वही example लेते जो पहले पर भी जाके अभी नेर से capital budgeting उन्होंने इंक्लूड किया है और वह starting के पहले दो question कोई गलत करके बैठे हुए क्या बताओ मैं आपको पहले starting के दो question को गलत करके बैठे हुए कोई बच्चा सोचो अकर self study करेगा उस पर क्या बीतेगी वह बच्चा सच में पागिल हो जाएगा इसलिए आज कल जो हरकत है उसके चलते भी टीचर के जरत पढ़ जाती है क्योंकि मैं अपने time में self study करता था मुझे भी काफी problem होती थी क्योंकि आई से का अगर आप गरवड़ी करके बैठोगे तो फिर क्या मलब क्या ही कहें फिर हम इसके लिए इनीशल अब ऐसा नहीं देखो गलती है तो मैं बोलता हूं अदरवास मुझे कोई सौक नहीं कि आई से को मैं defame करो यह करो अब वो घरकते ऐसे करते हमें बोलना पड़ता हम क्या करें गुस्सा आता ना आपको भी गुस्सा आएगा जब आपको लगी का कितना time unnecessary कर दिया हम तो सही थे आई से गलत था पर हम अंदरन्दर फील कर रहे थे कि हम सही गलत होंगे हम सही होगा हम सही होगा हम सही होगा हम और अलग-अलग चीज़े ढूंड रहे पर अल्टिमेटली गलत को उन्हें आई से गलत करके रखा हुआ है और हमारा टाइम विकार में चला जाता उस शक्कर में चले इनीशियल इन्वेस्टमेंट ऑन दा प्रोजेक्ट है फाइव लग यह जीरो तियर्पे टेक्स रेट मैं लिख देता हूँ पहले ही टेक्स रेट है 30 पर पांच साल तक एन्वल रेविन्यूज होगा टू लाक फिप्टी पर एन्वल कॉस्ट हर सल कॉस्ट लगेगा पांच सालों तक 90 थाउचन पर श्ट कोस्तव्व कैपिटल without inflation यह फिर चलो cost of capital में ले लेता हूँ including inflation inflation को include करके cost of capital हमारा 15% और यह annual revenues है यह real terms में है मैं समझाओंगा real terms का मतलब और nominal terms यह आपका हो गया I think quotient पूरा बन गया हमारा और depreciation हम 5 साले तो 25 सालों में depreciation का benefit हम लेंगे अब रेकिए यहाँ पर हो क्या रहे है अगर आपको exam में देखूँ यहाँ पर real terms भी लिखा हुआ आ सकता है nominal terms भी लिखा हुआ आ सकता है real terms का मतलब पता है क्या होता है real terms का मतलब होता है कि इसमें inflation का adjustment नहीं है यह current जो आपका rates चल रहा है market में उसके हिसाब से annual revenue मैं बहुत करेंड economy को देखे current market को देखे तो current market को दियान में रखते हुए 250,000 हमारा revenue अर्ण होगा लेकिन सोचो future में तो inflation होगा माल लीजे inflation कितना होगा चलो inflation ले लेते हैं every year माल लीजे inflation every year होगा 6% यह मैंने लेकिए inflation हर साल 6% तो आप बताई future में कि हमारी annual revenue 2,50,000 होगी नहीं future में तो inflation 6% से बढ़ेगा और अगर inflation 6% से बढ़ेगा तो उसके इसाफ से आपके prices बढ़ेगे और prices बढ़ेगे तो revenue भी बढ़ेगा cost भी बढ़ेगा inflation का मतलब क्या अगर मैं 6% inflation लिख रहा हूँ मतलब मैं कहना चाहरा हूँ कि market में हर commodities का price जो है वो बढ़ेगा 6% से तो that means what future में आपके सारे के सारे जो हम product बेच रिपिनिस product वो भी 6% से बढ़ जाएंगे हम ज़्यादा दाम में बेचेंगे 6% और हम जो भी commodities raw material वगेरा खरीदेंगे वो भी 6% से हमारा बढ़ेगा और real ही ना अभी हम इस question को solve करेंगे और बहुत ही अच्छे से solve हो जाएगा फर्स्ट येर सेकंड येर ठर्ड येर कोर्ट येर फिफ्ट येर मजा आएगा एकदम मज़ए देखो सबसे पहला आप यह लिखो इनीशल investment कि इनीशल इन्वेस्मेंट हम आज ही कर देंगे जीरो तियर में कितना फ्राइब लाग रुपी ये तो हमने आज ही पैसे लगा दिए तो आज फ्यूचर में पैसे लगें यह लगेंगे फ्यूचर में बस हमें टेक्स सेविंग देगा आज अगर मैंने फ्यूचर में इनीशल इन्वेस्मेंट किया है तो फ्यूचर में मुझे इस पर tax saving बस मिलेगा पैसे तो आज खड़ जोगा हमारे future में होंगे नहीं अब इक बात बताओ सरकार हमें future में tax saving देगे तोड़ तोड़के मालो 5 सालों में depreciation के थूँ tax saving देगे कितना देगे 5 लाग पे tax rate 30% तो 30% यानि 5 लग का 30% तो वो tax saving देगे क्या सरकार आपको future में tax saving ज़्यादा देगी ये बोलके कि नहीं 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 inflation हुआ है न तो हम आपको ज़्यादा tax saving देगे सरकार नहीं सरकार को मतलब भी नहीं inflation वगेरा सरकार बोले कि देख 5 लाग रुपीज तेरा खर्चा लगा है तो हर सल 1 लाग रुपीज depreciation करना और उसका depreciation का 30% करके तुझे हर साल हम 30,000 का tax saving देगे 5 सालों तक 30,000 करके 1,50,000 का tax saving मिलेगा जो 5 लाग का ultimately 30% यानि 5 लाग का 30% आपको 1,50,000 tax saving मिलेगा मतलब मेरा कहने का मतलब यह है कि जो depreciation tax saving आपको मिलेगा उसमें inflation का कोई भी काम नहीं है अब खुद बताओ यह बात ICA नहीं भी लिखाओ अपने material में पर जब question solve करते समय उन्होंने इस पे भी inflation डाल दिया जो कि बिल्कुल गलत है क्योंकि 100% 99.99 भी नहीं बोलूँगा 100% गलत है आपका initial investment ही तो 5 लाग लग चुका future में यह पैसा नहीं लगने वाल तो future में जब पैसा ही नहीं लगेगा तो inflation की बात ही कहां साहगे आज हमने पैसे दी दिए अब बस इतमे future में हमें tax saving मिलेगा तो depreciation तो उतना ही करेंगे जितना हमारा cost लगा 5 लाग रुपीस cost लगा हर साल 1 लाग depreciation करेंगे और 1 लाग जो depreciation करेंगे उस 1 लाग पे tax नहीं लगेगा हमारा 1 लाग का 30% नहीं 30 थाउचन का tax saving होगा और इसमें कोई भी आपका inflation का adjustment न हर साल annual revenue होगा कितना होगा 250,000 होगा यह तो real terms में आज के terms के साथ से future में तो मेरा revenue 250,000 होगा ही नहीं future में मेरा revenue होगा 250,000 पे 6% बढ़ा दो 1.066% बढ़ा दो मतलब ultimate ली देखा जाए तो मेरा first year में revenue जो है वो 265,000 को होगा अगर मैं inflation को adjust कर दो second year में वापस से इस पे inflation डालूँगा मैं 1.06 तू लाग 80,900 होगा third year में इस पे वापस से 6% बढ़ा दो 280,900 इंटू 1.06 297,754 यह मेरा revenue होगा fourth year में 297,754 into 1.06 यह आएगा 315619 अच्छे से participate करोगे तो आपको आगे portion है इस टाइप क्या इसे के आपको बिलकुल भी easy लगेगा बिलकुल भी रिक्कत नहीं आएगे इस बात की मैं guarantee दे सकता हूँ 334-556 334-556 तो देखें मैंने क्या क्या सब में inflation डाल दिया अब ये annual revenue हमने किस पे लिखा nominal terms में लिख दिया है nominal terms मतलब inflation का adjustment हो चुका है कि अब हम annual cost की भी बात कर लेते हैं कि nominal terms में चाहिए हमें क्योंकि nominal terms मतलब inflation adjust हो चुका inflation adjust करके चाहिए हमें तो अब मुझे आप बताईए यहां पर 90,000 तो रियल टम्स में आज के साब से किस पे तुम्हें inflation डलना पड़ेगा तो 90,000 आपका 0-team के साब से future में cost बढ़ जाएगा हमारा तो future में 95,400 होगा हमारा 95,400 होगा फिर इस पर 1.06 लगा देंगे 101124 होगा 101124 होगा फिर इस पर 1.06 का cost लगा देंगे 107191 107191 होगा फिर इस पर 1.06 लगा देंगे 113623, एबल बार चेक भी करते रहे ना ऐसा नहीं कि सिर्फ स्क्रीम पे देख रो कभी कभी काल्कुलेटर वगेरा मिलता साथ-साथ करते जाओं साथ-साथ ही होते जाएगा आपका समझे रहो बाद में दिक्कत नहीं आएगी मजा आएगा पार्टिसिपेट करने से क्लास में मजा आता है ऐसे बांदू की तरह बैठेर होगे तो मजा नहीं आएगा बहुत लगेगा लगेगा फिर अप लोगो वन टू जिरो डबल फोड जिरो बताओ यह सब कुछ पर्फेक्ट है जो भी बंदा मेरे साथ मिनिट की मैं मैंने देखा ठीक है तो वो इतनी बड़ी मूवी है पर हम एंजोई करके देख रहे हैं तो मज़ा आया टाइम का पता नहीं चला वैसे पढ़ाई भी आप एंजोई करके करोंगे ना तो टाइम का पता नहीं चलेगा छेच्छे साथ सत घंटा वीडियो देख प कि नो इंफ्लेशन एड्जस्में यह दियान रखना आई से भी यह बात बोलते हैं बट उसने कोश्यन में घल्ट कर रखा हुए दो कोश्यन में तो वन लाग का हम डापरिशेशन हमें बेनिफिट में अब इस ते हमारा क्या आज आएगा पते है त्रॉफिट भी फोर टेक्स हमारा आज आजाएगा मुझे बताओ पार्टिसीपेट करके यह सब बहाने बाजी है प्रसंदा जी तर तीन घंटे के बाद आइस हट होने लगता है यह सब बहाने बाजी है आपको जो पसंदीता चीज आपको देखने को मिले ना तीन घंटा गया तीन घंटी देख लो कि आप अपने दिमाग में सोचोगे तो आपको सच में आइस में दर्द होगा अब अभी कोई भी बच्चा ही सोचने लगे कि मुझे आप देखना पांच मिन में दर्द होने लगेगा तो यह सब एक्स्यूज मत दो अपने साथ कुछ बड़ा करना है न तो एक्स्यूज नहीं देख सकते हैं बताओ मुझे पीबीटी कितना आएगा मुझे बताओ जो पीबीटी आएगा उसमें टेक्स माइनस करेंगे एट धी-30 परसेंट फिर हमारा क्या आएगा पैट आएगा उस पे क्या करेंगे डाप्रीशेशन फिर से एड वेक कर देंगे डाप्रीशेशन का बेनिफिट लेने के लिए माइनस किया बड़रे Green के हमारा क्या लो आजाएगा बात खत्म कितना जीम पले देखो ना रेवेन्यू में से कॉस्ट माइनस किया डप्रिशेशन माइनस किया पीबीटी आया उसमें हमने टेक्स अटा के पैट निकाल दिया फिर डप्रिशेशन वाइड कर दिया क्योंकि टेक्स निकालने के लिए हमने वन लैग को माइनस के क्य रहे हैं वो बच्चे देखना जल्दी सीए बन जाएं वाकी बच्चे समझदार है जो पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं वो समझ गये मैं क्या कहना करें देखो q79776 और जो बच्चे भी पढ़ेंगे ना उनकी या इउसे बनेगे बहूत सारे बच्चे आपको अबवी नहीं पढ़ेंगे अभी कितने सारे बच्चे च्लास लेकी छोड़ देंगे हां ठीक है जाक पढ़ेंगे रिजल्ट आने के बाद या मेना पहले और फिर भी बात में अगर clear नहीं होगा तो फिर बोलेंगे आर ऐसा हो गया वैसा आपको पहले से ही पढ़ना पढ़ेगा कि बताओ नाइन जिरो फाइब सिक्स्री नाइन जिरो फाइब सिक्स्री वन जीरो वन डबल नाइन सिक्स और एक लास्ट वाला भी बता दो मुझे फटा फट से जल्दी से बता दो मुझे बताई दिये एक जने वन वन फॉर डबल वन सिक्स यह आगे हैं इसमें टेक्स हम माइनस कर लेना जो भी हम अभी हम नहीं करेंगे सीधा सेवेंटी परसंट निकालो 69,600 का सेवेंटी परसंट सीधा निकालो मैं नीचे का बता दो लास्ट का करता हूं आप पहले का बता दो सेवेंटी परसंट टेक्स देने के बाद यह बच्चेगा 7,9,8,8,1,0,1,99,6,2,7,7,1,3,9,7,7,1,3,9,7, 6,3,3,9,4, 69,600 into.7, 48,7,20 क्या यह सीधा परसंट परसंट न करेंगे् expression फिर सेड करतेंगे वन लगकाट अप्रिशेशन एड़ कर देंगे आपर यह एड़ करने के बाद आगे हमारा क्या स्लों कितना असान था 148720 155843 163394 171397 179881 और इधर का आपका जीरो तेर में तो फाइब लाग रुपीस हमारा लगे रहे हैं तो में यह पता चल चुका है कि फाइब लाग रुपीस हमारा जीरो तेर में लग रहे हैं और हर साल का हमारा क्यास फ्लोस के आएगा वो में पता चल चुका है अब income क्या करेंगे income present value में खीचेंगे कौन से rates है discount rate कौन सा लेंगे 15% लेंगे देखो मैंने लिखा हुआ including inflation अगर ये including inflation मान लो excluding inflation होता तो हम क्या करते है मान लो 15% excluding inflation होता तो 1.15 1 रुपिय में 15% 1.15 में हम चड़ाते 1.06 तब हम लेते 1.15 इंटू 1.06 1.219 यहीं 21.9% तब हमारा 21.9% होता बट यह including inflation है तो हम इसे खीचेंगे किसे 15% से ही खीचेंगे समझ में है तो यह बहुत माहिने रखते है यह including inflation है कि excluding inflation है आपको inflation adjusted cost of capital चाहेगा यहाँ पर income present value में खीच लेंगे आप सिंपल सी बात है present value of all cash inflow कितना आएगा यह यह आएगा आपका 15% के calculator में कर ले चलो calculator में कर लेते हुआ आप भी करना मेरे साथ यह था नहीं मैं बोला और कर लिए आप practice करोगे तब ही तो exam में कर पाओगे करो मेरी मतलब अपने आप करो 148720 divided 1.15 equal M plus पे छोड़ दिया 148720 divided 1.15 के एक ही बार equal दबाना है क्योंकि में MRC करके plus कर देंगे सारा फिर 155843 divided 1.15 इस बार दो बार equal दबाऊंगा क्योंकि second year से 0-3 में आने equal equal M plus कर दूँगा फिर 163394 divided 1.15 तीन बार equal दबाऊंगा फिर M plus करूँगा 1,2,3 M plus कर दे क्योंकि third year से 0-3 में आने 171 397 into 1.15 चार बार equal दबाऊंगा equal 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 चार बार equal दबाऊंगा कुछ गलत हुए calculator रूप गया होता है कि मैं और आगे नहीं बढ़ूंगा 148720 divided 1.15 equal M plus 155843 divided 1.15 equal equal M plus 163394 divided 1.15 equal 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 M plus 171397 divided 1.15 चार बार equal दबाऊंगा 1234 M plus फिर 179881 divided 1.15 12345 बार equal दबाऊंगा M plus MRC कर दिया हूँ यह आप फाइपो 2025 आ रहा है यह आप निकालके बैढ़ गए कि आसिर जी प्रसन्ना जी सुबहम जी है ना आप सभी निकालके बैढ़ कि कितने खुसी किए बात है देखो कितना अच्छा लगता है 542025 हमारा आ रहा है 542025 आ रहा है और present value of all cash outflows कितना यह तो मैं पता है यह 5 lag है NPV कितना आया therefore NPV कितना आया 42025 आ रहा है since NPV is positive therefore project is viable and should be accepted आप मुझे बताएं इंफ्लेशन एकदम अच्छे से समझ में आया की नहीं आया आप अब मुझे बता दें आप अब कोई मुझे बता सकते है पॉस्ट ऑफ कैपिटल एक्स्लूडिंग इंफ्लेशन क्या होगा यह रखो इसमें से 6% निकाल दूँगा डिवाइड़ 1.06 आप देख लो 15% निए एक्सलूडिंग इंफ्लेशन हमारा कॉस्ट ऑफ इसे अप अराम से निकाल लोगे बताएं क्या यह एकदम अच्छे से समझ में आया बोलो अभी तक बजेटिंग क्या अब बताओ अब सब कुछ आसान लग रहा है अगर आसान लग रहा है तो में एक कोशिन करूंगा और एक कोशन आप लोगों से करुआ यहां पर दिखो illustration 2 मैं आपको बोल रहा हूं कि ICA का solution गलत है और 100% शोर हूं आगे जाके ICA solution को ठीक करें गए कि वह गलत है तो उसे ठीक करना ही पड़ेगा वह ठीक करें कुछ कुछ जगह ऐसा है जहां पर मैं आपको बोलूँगा कि आप ICA की हिसाब से ही जाओ ICA का गलत अंसर ही आपको लिख के आने तो कि मैं ICA की exam देखेंगे बट कुछ कुछ ऐसे question है जहां पर जब साफ ICA को भी दिख रहा है कि ICA ने गलती से गलती कर दी वह आगे suggested answer को बदल देते हैं सच बदा रहा हूं वह इस type के question exam में पूछेंगे तो वह suggested answer को क्या करेंगे बदल दें तो मेरा ये मानना है कि आपको correct answer ही लिख के आना चाहिए बट मैं क्या करूंगा दोनों चीज आपको बताऊंगा मैं आपको ऐसा नहीं कि मैं अपने मेरा जो सोच वह आपे ठोग दूँ मैं आपको सही answer भी बताऊं बट मैं जो बहुत सारे और भी question होंगे जहां पर मैं आपको बूलोगा आईसे के सबसे करो अपना दिमाग नहीं लगा ना सभी answer करेंगे बट कुछ कुछ जगह ऐसा जहां पर मैं बूलोगा कि आप correct answer करो यह one of the question है जहां पर मीरी suggestion है कि आप correct answer करो आईसे वाला answer ना करो सपना ची कहा रहें, inflation मत लो नीचे नोट्स लिख दो reason ऐसे थोड़ी ना चलते हैं, आप बोलना चलते हैं, हाँ चलो हाँ वह inflation, depreciation में included नहीं करके, अब नोट्स लिख सकते हूं, सर, excluding inflation concept फिर से repeat करेंगे तो अच्छा होता हूँ, क्या से 15% देखो मेरा ये कहना है चलो कोई बात नहीं मैं एक बच्चे की क्वाईरी है तो मैं ले लेता हूँ बहुत सिंपल सी बात है मालो फूर एक्जाम्पल इंट्रेस रेट विदाउद इंफ्लेशन 8.5% होता पिना इंफ्लेशन के इंट्रेस रेट 8.5% होता और अगर मालो इंफ्लेशन जो है वो 6% होता तो बताइए therefore इंट्रेस रेट विद इंफ्लेशन कितना होता एक बच्चे का डाउट है फटा फट लेता हूँ 1.085 पर इंफ्लेशन चड़ेगा क्योंकि प्रिंसिपल और इंट्रेस दोनों पर चड़ेगा 1.085 प्लस 6% लेको या फिर 1.085 इंट्व 1.06 लेको आप यह देख लो यह वाला आएगा हमारा कितना 1.085 इंट्व 1.06 क्यारा 15% मैं इसी का ठीक उल्टा आप करना चाता हूँ मैं कहना चाता हूँ कि माल लो इंट्रेस रेट विद इंफ्लेशन होता हूँ जैसे हमने लिखा इंट्रेस रेट विद इंफ्लेशन 15% है जिसके अंदर इंफ्लेशन घुसा हुआ है किपा हुआ है जिसके अंदर इंफ्लेशन 6% तो मुझे इंट्रेस रेट विदावत इंफ्लेशन चाहिए मुझे plain interest rate चीए जिसमें inflation adjustment नहीं हुगा है तो मैं क्या करूँगा यहापर मैं बोलूँगा चुब 1.15 में तो inflation है निकालना है तो जब चढ़ाएंगे inflation तो multiply करेंगे जब निकालेंगे तो divide करेंगे मुझे तो निकालना है तो मैं divide करूँगा तो divide कर दिया तो मेरा 8.5% आगया वही तो चीज थी किसने पूछा था यह सवाल यह सवाल पूछा था उद्दब अटाचार्ची ने I think उद्दब जीव आपका clear हो गया 15% से 8.09 कैसे आ रहाब क्या कर रहो मैं तो समझने पार रहाब क्या कर लो अच्छा आप माइनस 6% करो ऐसे नहीं कर सकते आप 1.15 से आप माइनस 6% ऐसे मत करो आपने वही के ऐसलिए आपका 8.1% आया आप डिवाइड करोगी आप तुनों में फरक आ जाते हैं आपको inflation निकालना क्यों ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो inflation चढ़ा था एसी तो करो 1.15 में से मैं क्या करों बता 6% माइनस कर रहा हूं तो मेरा 8.1% आ रहा है सर आपने कैसे 8.5% निकाल दिया यह उधब जी का कहना है आप मुझे एक बात बताओ जब अपने inflation चढ़ाया था तो 15% को base में रखकी इंफ्लेशन चढ़ाया था कि 8.5 में अपने इंफ्लेशन चढ़ाया था आपने 8.5 का 6% इंफ्लेशन चढ़ाया था तो जब आप निकालोगे भी तो 15% का 6% कैसा निकाल सकते हो 1.15 से कैसा निकाल सकते हो आप 1.15 से माइनस करोगे लेकिन कौन सा इसमें आपने inflation चड़ा है तो 6% किसका 1.085 का 1.085 का 6% कितना 0.0651 यह minus करना होगा 1.15 से समझ मैं तब आपका 8.4 नहीं या फिर 8.5 आएगा यानि आप उद्धवची मुझे बता दो अभी clear हुआ न आपका कि आप minus नहीं कर सकते 1.15 minus 6% नहीं कर सकते अगर ऐसा कर दिया तो आपने 15% में से 6% निकाला वो सही नहीं है अपने 8.5% में 6% चड़ाया था तो 8.5 का 6% आपका minus होगा यह नि 1.085 का 6% minus होगा आप देख लीज़े 1.085 का 6% जो है वो आपका ultimately minus होगा 0.0651 1.15 से माइनस कर तो 1.08.9 है 8.5% आजाएगा अगर क्लियर होगी है तो हम आगे बढ़ें बो illustration 2 में आए सबका clear एक दम अच्छे से बताओ मजा आ रहा है एक दम बो इतना खोल के पढ़ रहे हैं इतना उमीद क्या था इस तरह यह से इतना clear ली हम पढ़ेंगे इतने अच्छी तरीके से मलब जो पढ़ा रहा हूं मजा आ रहा है सब को समझ में आ रहा है कोई भी ratification की जरत हो रही है हर बातों पर मैं कोई भी चीज़ होगा नहीं कि हाँ multiply करो या divide करो उसके पीछे का कारण भी बताऊंगा आप सबको कहना है कि मत सर समझ में आ रहा है अगर समझ में आ रहा तो मैं चाहता हूं कि यह वाला illustration 2 मैं तो कराऊंगई आप मेरे साथ participate करके आप पहले से इस answer बताने लग जो तब आपको लगेगा सर अब तो कोई से का question हो रहा है अब तो मजा आ रहा है चलो illustration 2 में क्या लिखा हुआ है एक्सवजेट लिमिटेट को और requirement है एट लाग रुपेज फोर इन यूनिट इनिशली को एक मसीन वगेरा खरीदेगा उसके लिए इसका initial investment जीरो तेर में एट लाग रुपेज है प्रोजेक्ट की useful life कितनी यह 4 years है salvage value नहीं ले तो इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि 8 लाग रुपेज जो आपका initial investment है 4 years की life है salvage value नहीं ले तो हर साल 2 लाग रुपेज डप्रीशेशन होगा जिसका tax benefit आपको मिलेगा depreciation 2 लाग रुपेज देखो लिखा हुआ भी है expected revenue and cost excluding depreciation बोले depreciation को छोड़के हमारा revenue और कॉस्ट है ignoring inflation inflation को ignore करते हुए inflation इसमें डाला हुआ नहीं है आपका revenue बता दिया हर साल का यह आपका इसमें क्या inflation है नहीं है इसमें inflation को adjust नहीं किया गया है समझ में आया इसमें inflation को adjust नहीं किया गया पॉस्ट में भी inflation को adjust नहीं किया गया कि आप समझ लो यहां पर भी inflation को adjust नहीं किया गया है आगे देखते हैं हाँ पर आपका 60% कॉस्ट ऑफ कापिटल 10% एंक्लूडिंग इंप्रेशन यहनि 10% में हमें क्या कोई adjustment करना नहीं करना क्योंकि इस पर inflation का adjustment already किया हुए बता दिया पूचा कि NPV बताओ प्रोजेक्ट का अगर inflation rate revenue और कॉस्ट का अलग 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 दिया हुए तो अलग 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 लेंगे हर inflation बताया तो आप सिक्स लाग को कितना पकरेंगे सिक्स लाग प्लस 10% इंफ्लेशन एड़्यस्ट करेंगे तो यह सिक्स लाग मुझे बताओ अब मैं आप लोगों के मुझे जानना चाहता हूँ आप मुझे बताइए सेवन लाग पर कितना लिखू मैं सेवन लाग की जगा कितना लिखू बताओ आप मुझे बताइए सेवन लाग रुपीज जो है यह एक्सलूडिंग इंफ्लेशन है इसमें इंफ्लेशन के अड्जस्मेंट नहीं हुआ है सेकेंड येर में आपका 9% इंफ्लेशन ए रवन्यूप है तो मुझे बताइए सेवन लाग पर में कितना लिखू बत्चे का कह प्रसंदाची समझदार हो गए है ना पाकी लोग गदे जैसे बात करो आप लोग है ना और आप लोग हरकते करोगे मैं आप लोग को गदा बोलूँगा ठीक है अच्छा पाऊ या बुरा पाऊ कैसे होगा बताओ ये तो सेवन लाग पर इंफ्लेशन है नहीं यह सेकंड य लूब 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 निकाल ले जीरो त्यर को ध्यान में रखते वही आपको रवन्यू द्या हुआ है इस पर पहले 10 परसंट फर्स यह का इंफ्लेशन चड़ेगा 9 परसंट सेकंड यह का इंफ्लेशन चड़ेगा सिर्फ 9 परसंट क्यों लगा रहो मैं समझ नहीं पार आ आप मुझे खुद बताओ क्या मैं वाजीब बात कर रहो हूँ ब्योकूप हो जैसी बात क्यों कर रहो 7 लाग 19 दौजिन पॉंड रेट कहां से आगया मेरे भाई का कर रहो यह अलगी दुनिया की खिला रही हो आप लोग तो 7 लाग 90 ताउचन कहां से दौजिन अब कौन से दुनिया से आँ हो की कही हो तौन से और रहती हो जी तिनसी जी आप भी पताओ कहां से आयों दूसरे गरह से आयों कि आप अजीब अजीब बात करते हों क्या पढ़ रहे हो तिनसी जी दिव्या जी सच में डिसापोंड किया एच एच यह सेवन लाग नैंटी दाउजिन फॉन्डरेड आया कैसे पहले तो मुझे यह समझाओ आय यह समझ नहीं पार में पार हूं के उसए है और जो बच्चे शेवन नाट रहे हूं कई से रहे मतलब है मेरे तु समझते पर है एकधा हूं कि अ है लिजुए चैनंत की इसमें इन्स या Гलतों मत टो चुंच को ठीक है चलो दीव्या जी ठीक है अब हम हमारी धर्दी बाप्त से आ जाए ठीक है इधर उतर नहीं जाने हमारी धर्दी बहुत अच्छे हम यह रहेंगे बताओ एट लाग क्या होगा इस पे क्या लगा ते एट परसंट बात खतम करें देवकुफु इससे बात मत करना पहले लगा औस फिर नीवान परसंट फीर येट परसंट येट लगपे आपका होगा वैवन चुन लिए जिरो ना तीन साल कम इंफलेशन अड़स करेंगे यह आएगा वन जिरो ट्री फईफाइव नैट्री इसिक्स बता रहे हैं लों जिरो ट्री फईफाइव-जिरो ट्री नै 36 आया हमारा next वाला भी बता दो यह 8 लाग जो है अब देखो इसमें पतने एक benefit क्या है मैं अगर समझदार बच्चा होंगा मैं बोलूगा देखो सीम 8 लाग 8 लाग है 3 साल का inflation लगाऊंगा तो यह आने वाला है इसमें सीधा 7% लगा दो 10359 1336 आया है ना मेरा इस पर सीधा क्योंकि value तो सेम है जो समझदार बच्चे होते हैं न वो डेरेक कर लेंगे वो डबल वन जिरेट 451 यस चलो 452 लेगे समझ में है न समझदारी की बात बोलो समझ में आया है न अब हम next cost वाला भी आप मुझे बताना अब हम क्या करते हैं अब टीबल बनाते हैं अपना जो टीबल जैसे बनाते हैं इलस्टेशन 2 अब स्क्रीन पे देखते हो भी जिसके बास अभी कोशिन में नहीं भी हाथ में को टेंसन वाली बात नहीं है अब सबसे पहले मैं लिखूंगा जैसे मेरी हैबिट है इनीशल इन्वेस्मेंट लिखने की वह में लिख लूँआ एएट लाग रूपीस हमारा इनीशल इन्वेस्मेंट लग रहे हैं एन्युवल रेवेन्यू एन्युवल कोस्ट एन्युवल रेवेन्यू हम क्या अभी जस्ट निकाले थे हैं यह समने जस्ट निकाला था कितना कितना 6 लग 60,000 839,300 839,300 इसके लाव वह 1035936 है नब अब स्क्रीन पर देखो भी प्रवीन जी ठीक है स्क्रीन पर देखो मजा आएगा डबल 108452 मेरे साथ साथ आप भी प्रैक्टिस करो भी मलब पार्टिसिपेट करो तब अच्छा लगेगा आपको annual cost अब मुझे बता दो फटावर्ट से annual cost क्या होगा आप बताओ मुझे annual cost 3,000,000 पे 10% एक बार ही चाड़ेगा यह आएगा 3,000,000,000 इसमें तो मुझे पता चल रहा दूसरे वाला बता सकतो कितना होगा दूसरे वाला देखा 4,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 7968 आएगा क्योंकि सेम फिगर है ना स्मार्टली अगर आप करोगे तो नेक्स्ट वाला भी आपको 4 लक तेमी है तो एक बार स्मार्टली करोगे तो 8 पर्शन लगा दो के बाद कर तम 559405 कुछ गरबढ किया कि हमने मैंने कैलकुलेशन में कुछ गरबढ किया लग अच्छा मैंने रेट इद रेवन्यू वाला ले लिया साइथ गलती से रेट मैंने गलती से रेवन्यू वाला ले लिया था 12% था मैंने रेवन्यू वाला रेट ले लिया पूरे गलत होगे यह सोरी सोरी हाँ गलती होगी है मैंने revenue वाला ले लिया गलती से गलती होगी माफ करना 3,00,000 पर 12% लगाएंगे 3,36,000 आए गई है silly mistake है क्योंकि मैं भी तो कभी student था ना silly mistake हो सकती है practice करते करते हैं इस अब दूर हो जाएगे next आपका क्या है 4,00,000 पर पहले 12% चड़ाओगे पहले 12% चड़ाओगे फिर आपका next year का कितना है 10% है next year 10% 1.1,000 492,800 आएगा यह आगी हमारा 492,800 यह करेक्ट कर लिया टिंसी जी गलती होगई माफ कीजेगा फिर next आपका क्या होगा पते है 492,800 तू निकाला हुए अब next year 3rd year और 4th year में भी 4 लागी है तो सीधा हम 492,800 में 9% लगा देंगे 537,152 आएगा और next year हमारा क्या आएगा 8% 580,124 अब सही होगा 537,152 ना आएसे ने बता कर बढ़ क्या हुआ देखो 537,172 लिग दिया कल तो इसे कर बढ़ है उनका next वाला तो 580,124 सही आया था चलो आप्रिशेशन लिग देते हैं डाप्रिशेशन हमें पता है हर सल 2 लैक होगा 8 लाक चार सालों में कोई सलबेश तो है नहीं तो हर सल 2 लैक होगा ये करने के बाद हमारा क्या आएगा PBT आएगा जो आब मुझे बताईए इसमें फिर हम टेक्स माइनस करेंगे 60% एट एक्स होचो तो पैट सिर्फ 40% बचेगा 60% एक्स है इस और फिर हम क्या करेंगे डाप्रिशेशन एड कर देंगे कि डाप्रिशेशन माइनस ही इसलिए किया था ताकि बेनिफिट ले लिए सकते ये हमने कर दिया पताई मुझे फटा वड़ते बताऊ मुझे कितनी क्या खूब कितनी अच्छी बात है उनहार बच्चे मेरे पास प्रसना जी तिल्कूस कर दिया प्रसना जी ने दिया ऐसे फास्ट हो प्रसना जी 146 फाइव एट सेकंड वाला बता रहे 146 फाइव एट फेर 298784 ये सही है ना फिर नेक्स्ट है 328328 क्या बात प्रसना जी इतना फास्ट बहुत सही 328328 निकाल लिया 60% माइनस करेंगे तो 40% बचेगा तो मैं सीधा पैट लिखता हूँ 24,000 का इन्टू.4 49,600 146,500 इन्टू.4 60% टैक्स दे देंगे ना तो 58,600 बचेगा 298784 इन्टू.4 19514 फिर आपका 328 328 इन्टू.4 131,331 सही है? अगर मैं गलत हूँ तो करेट कर दूँ कि दम सही है? अब डप्रीशेशन एड कितना करेंगे? 2,00,000 रुपीस जो माइनस किया था वो आड कर दू tax benefit लेने के लिए माइनस किया था ये एड कर दिया हमने और हमारा cash flow आगया 249,600 258,600 31 3,19,500 3,31,000 3,31 ये आगया हमारा और इनीशल तो 8,00,000 है हमारा therefore आप मुझे बताइए present value of all cash influx present value of all cash influx मुझे बता दीचे क्या करोगे आप? किस से pull करोगे आप? 10% including inflation है tension की कोई बात नहीं including inflation premium है 10% हमारा और एक बात यहां रखना अगर by chance यहाँ फर inflation including नहीं लिखा हुआ रहता तब भी आप assume कर ले न cost of capital क्यों यहां पर अलग-अलग cases में अलग-अलग inflation दिया हुआ है तो हमारे लिए possible नहीं होगा कि इस पर आप inflation adjust करें कोई particular inflation होगा तब तो फिर भी मैं adjust कर ले अगर मालनी चाहिए यहां पर यह सब्स नहीं भी लिखा हुआ रहता तो भी मैं assume कर लेते including inflation practically possible नहीं होता अगर excluding inflation होता तो निकालने के लिए इतनी सारे अलग-अलग data है ना तो आप assume कर ले ना ऐसे situation में कि including inflation होगा बढ़ आई से ऐसा करेगा नहीं वो देना चाहिए होगा तो आप मुझे बताईए cash loss के आएगा अब हम क्या करेंगे इन सभी को including inflation आपका क्या है cost of capital 10% से खीचेंगे 10% से खीचेंगे इसको बताओ कितना है किसे ने निकाला गया 906988 बतातो रहे बच्चे बहुत अच्छी बात है ठीक लिए मैंने और present value of all cash outflow that is initial investment तो आपका 8 NPV कितना आया 8,06988 therefore project is viable प्रोजेक्ट शूट भी एक्सेप्ट यह हमारा पूरा पर्फेक्टली करेक्ट अंसर है यह हमारा प्रफेक्टली करेक्ट अंसर है बड़ आयसे ने जैसे मैंने बूला गंद मचा है उन्होंने गलत किया है ठीक कर दिये क्या उन्होंने तो मैट्रिल में कुछ गलत हुआ था इसे एका स्टेडी मैट्रिल देख गलत मचा ठीक है तो था पहले वाले पार्ट में तो गलत ही है जिस पहले वाले केस में तो गलत ही है दूसरे वाले में भी मुझे जहां तक याद ही गलत था revenue में inflation adjust किया cost में भी inflation adjust किया revenue सब आईसे का गलत लिखाो इसमें पॉस्ट लिखना तो यहाँ गर्फ वे आप काट के cost लिख दो गहें मिह और तैक्सностью про depreciation 2 lakh पे 1,20,000 लिये revenue cost net profit और tax minus किया इन्होंने net profit after tax आया उसमें tax benefit डाला resident value में खीचा यहाँ पर तो ठीक आ रहा है मैं यह काम करता हूँ अभी IC के पर खोलता हूँ मैं आगे पीछे उन्होंने कुछ तो गलत किया था मतलब वापस करने की बाद गलत किया उन्होंने नी ठीक है question number two तब ठीक कर दिया उन्होंने पहले गलत था मुझे याद है material में और one दो गलत क्या हूँ यह one तो मैं अभी भी शोर हूँ गलत ही है yes one में गलत क्या हूँ ए one भी कर ले क्या भी हम modification one भी कर ले DOUET से आपको करने को दूँ अभी मैं recommendation one बताओ आपको करने को दूँ कि क्या गर SUPER हो रहा है नई वहत तो नहीं होना अची बाकि लोग पच्चे बदा इए बफ़र हो रहे क्या है और सा होना तो नinh चापका है internet में दिक्कत वाओ का साइप पाइचन्स पफर तू नहीं है ठीक है यहां पर तू इंटरनेट वगेरे मुझे तो कोई दिक्कत नजर नहीं आ रही है पफर नहीं होना ची मैं किस बाकियों का गहना पफर नहीं हो रहे कि लिए काम करते हैं कि लगी हाथ करी लेते हैं आपको एक्जाम में सही ही करना पड़ेगा आप यह समझ लीजिए एक्जाम में आपको सही ही करना है इसमें भी सही करेंगे इनिश्यल आउटले फॉटी थाउचे ने एन्युल रेवन्यू विदाओध इन्फलेशन बोला एन्युल कॉस्ट भी विदाओध इन्फलेशन बोला तेल बेज नेल है यूस्फुल है पोर यह से और आपका टेक्स रीट 50 परसें एक कॉस्ट और के आगियाद फटा फट करते हैं कि इनिश्यल इन्वेस्मेंट हमारा फॉटी थाउचे ने जीरो तीर में लगा अन्युल रेवन्यू आज़ जल्दी जल्दी कर लेते हैं यह सोच के करते कि अभी करके निप्ता देंगे ठीक है एन्वल रेवन्यू एन्वल कॉस्ट एन्वल 10% का inflation डालेंगे 30,000 आपका revenue है इस पर 10% डालेंगे तो कितना आएगा 33,000 नेक्स्ट ये 33,000 में फिर और डालना पड़ेगा 1.10 36,300 दो साल का inflation एडजस्ट हो फिर इस पर वापस से हम कर देंगे 1.10 39,930 ये comparatively easy है पिछले वाले portion 43923 ये हमने लिख दिया आपर साथ साथ खतम करो मेरे साथ साथ ठीक है ये हमने किया annual cost आप मुझे बतातीजे annual cost कितना है 10,000 excluding depreciation आपका 10,000 है तो 10,000 तो नहीं होगा 10% inflation चड़ाना पड़ेगा ये 11,000 होगा और ये होगा 12,100 होगा मेरे ख्याल से 11,000 इन्टू 1.10 होगा इन्टू 1.10 13310 इन्टू 1.10 14641 ये हमने लिख दिया है नहीं आपरिशेशन भी साथ साथ लिख देते हैं आपरिशेशन कितना होगा 40,000 का इनिशल आउट ले सेलवेज कुछ है नहीं यूस्फुल है 4 येर से तो हर सर 10,000 कड़ा पड़ी है आइसे ने इस पे भी इंफ्लेशन चड़ा दिया हूं आइसे एक अंसर पता कम मैच करेगा जब अब 10,000 में भी इंफ्लेशन चड़ाओगे आइसे ने ऐसा गरबड किये है हमारा क्या आएगा पीबिटी आएगा कितना ये 12,000 है इसमें टेक्स हम माइनस करेंगे एड़ी रेट कितना परसेंट है 50% है एक साउजन माइनस करेंगे तो पैट आजाएगा हमारा बाकी का बताती ज़ो सिक्साउजन आएगा फिर डपरिशेशन एड़ कर देंगे कितना चार्ज के दाएगा 10,000 ये एड़ कर देंगे 16,000 हमारा आगी हमारा फिर उधर अब मुझे बताते जाओ एक एक करके ये कैस लोस हो गया हमारा अब मुझे इधर बताते जाओ एक करके कितना आ रहा है 13310 क्या बता रहूं इसका बता रहूं क्या बता रहूं नहीं पता चाहिए 36 में 24,200 14,200 होगा मेरे क्याल से 24,200 हाँ माइनस 14,200 होगा फिर नेक्स्ट वाला होगा 29,930 19,16620 होगा मेरे का बता हो ना यार क्या कर रहो सपना जी अपनी दुनिया में खुई वी है अजीबों करी बाते बता रही है यह माइनस यह पहले तो माइनस करेंगे बाद में करेंगे 14,200 16620 साहिए ना फिर नेक्स वाला बताईए 33923 3323 19 19 तूंड्रेट संथिंग आएगा 19282 वार है अब टेक्स इसमें से माइनस करेंगे इसका आधा 7100 1310 और यह आजाएगा 9500 9600 41 यह होगा क्या 918 19 यह होगा मेरी खाल से यह आएगा क्या करेंगे ट्वेल परसेंट से खीचेंगे पॉस्ट और कैपिटल इंक्लूडिंग इंफ्लेशन जो मारा है 20 तो था यह स्ट्वेल परसेंट से खीचेंगे ट्यारफोर आप बतेए प्रेजेंट वेलू आफ ओल कैस इंक्लूड त्वेल परसेंट से करने पर कितना आएगा प्रेजेंट वेलू आफ कैस आउट तो हमारा इनिशेली तो 40 थाउजन लग रहे है और जो फ्यूचर में कमाएंगे उसकी प्रेजेंट वेलू मुझे चिए 53433 ले ले लेते हैं तो देरफोर हमारा क्या आएगा और प्रोजेक्ट शूट भी एक्स क्या बोलेंगे प्रोजेक्ट को मेरे भाई एक्सेट करो सब कुछ परफेक्ट है कोई दिक्कत वाली बात नहीं यहां पर बताओ परफेक्ट ली एकदम अच्छे से हो गया यह वाला कूशन भी आई से कमें आपको बता रहा हूं आई से में आपको अंसर मैच कराना है आप पूरे गलत कर दिया उन्होंने सच बताओं पूरा ही गलत कर दिया गलत किया उनका अंसर गलत करने की वज़े से गलत आगा सेवेंटीन सिक्स ठटीन नहीं आ रहे है बट रियल में ठटीन पूर ठटीन रहे हैं एंपीवी प्रोजेक्ट उट भी एकसेटेड तो मैंने इंफ्लेशन से रिलेटेड़ चीज एकदम अच्छे से क्लियर करा दिया है अब हम आगे पता है फर्दर एनलाइस से सीखेंगे यह हमने एकदम अच्छे से क्लियर कर लिए एक सेट मुझे दो रिस्क अनला इस मैं आपको सखाऊंगा प्राक्टिकल ही चीजे अभी में सिखाऊंगा लास्ट में थियोरी पर डिसकस करेंगे थोड़ा वह थियोरी भी एकजाम में कोशिन पूछा जा सकते हैं वह भी हम डिसकस करेंगे पर फिलाल हम सारे टॉपिक्स जो है न वह टेकनिक्स और रिस् इसके अधर अलग अलग प्रकार की टेकनिक पहले वाला टेकनिक है स्टेटिस्टिकल टेकनिक कि इसी है सब समझ में आएगा प्राइबिलिटी वारियन्स और स्टेंडर्ड डवीशन और को एफिशेंट और दूसरा है पॉन्वेंशनल टेकनिक समझाओंगा मैं आपको टेंसन ना लो तब समझाओंगा और बहुत इजी ली समझ में आएगा कॉन्वेंशनल टेकनिक्स देखें यहाँ पर हम डिसकस करेंगे रिस्क अड़ेस्टेड डिसकाउंट रेट कि सब अभी बस अभी आपको मुझे पता आपको कुछ पता नहीं होगा बहुत ही कम बच्चों को पता होगा और एक है सर्टेनिटी एक्विविलेंट के अगए यहिए के करके एक्जामपल कि से डिस्कस करेंगे सब को समझ में आएगा और अदर टेकनिक्स के बारे में बारे में बाद में डिसक अधे अब इसमें कुछ नहीं ने तो अभी फिलाल हम बात करेंगे किसके बारे में परते हैं statistical techniques के बारे में फिलाल बात करेंगे तब पोस करूँ पान के चल्दों में during first year मादू मेरी बात ध्यान से सुनो first year में expected cash flow जिसे आपने देखा हमने यह जो cash flows लिया था यहापर हमने कहा था ना revenue हमारा 30,000 होगा cost हमारा 10,000 होगा ऐसे करके हमने cash flows निकाला यह actual cash flows यह पताई यह हमारा क्या actual cash flows है यह तो सारे expected cash flows समझे में आ रहा है यह तो future को predict कर रहे ना future में क्या हो सकता हमें नहीं पता क्या पता future में हमें अलग-अलग प्रकार के cash flows हमें नजर रहा है होता है कि जो हम सोचते हैं जो हम सोचते वो होता है कि आप ही जैसे एक्जाम के लिए बनाते हो अच्छा financial reporting में लेकर आऊंगा 75, KFM में लेकर आऊंगा 70 और audit में लेकर आऊंगा 40 कि मानलो एकजंपल दीटी में लेगा 45 का 50 और इसे करके मैंने का 300 बढ़ रहा और मैं पास हो जाओंगा बल्ले बल्ले तो मैंने बोला प्रोजेक्ट वी अक्सेटेड चलो ठीके हम सीटे जोइनिक कर लेते saal में साधी कर लेंगे इतने पैसे कर लेंगे यह हो जाएगा वगेरा वगेरा प्लैनिंग करते हमोगत है अच्छा लग रहा जो pas आपने से जोइन करते समय प्लैनिंग क्या था चुह आपने सूचा था वगे बहुत जनों के साथ हुआ है तो आप यहां पर इन समझ लूँ अभी सीनारियो उसंस्रिटिविटी वगएरह के बारे बाध नहीं करें प्रविन जी क्यों पीछ में डाल दाला हूं यह अदर टेकनिक्स मैंने का न बात में लेटर अंडिसकस करोंगा सभी चीज अभी लिखके बता दूँगा तो दिमार में कुछ आएगे नहीं पहले आप statistical techniques के बारे में आप discuss कर रहे हैं जो आप समझो मेरी बात तो मैंने आपको यह समझाया कि हम यह सभी चीजे predict कर रहे है जिरूरी नहीं यह होगा तो यह जो मैंने मान लो for example यह जो मैंने प्रेक्ट किया है यह क्या पता अलग अलग मैंने ठेटिक कर से निकाला मैंने सुचा होगा अगर मालो मार्केट में बूम रहे गा मार्केट में बूम रहे हो आगे जाके तब हम 70,000 क्या पता है cash flow generate करें market का average रहेगा growth बहुत जादा नहीं होगा average market में work करेगा तो मोलेंगे 50,000 cash flow होगा market में अगर crisis आ जाएगा तो cash flow और कम होगा जिसे हमने देखा था demonetization के वक्त, covid के वक्त उस वक्त में market में crisis देख चल रहा था जो भी लोग है जो अपके consumer है उनके पास available पैसे रहेंगे खर्च करने के लिए तो जादा खर्च करेंगे हमारी sales जादा बढ़ेगी तो अलग-अलग factors हो सकते अलग-अलग situation हो सकते हैं अलग-अलग scenario हो सकते हैं यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि मान लो different scenarios है मैं लिखता हूँ यहाँ पर scenarios अपका best scenario भी हो सकता है अपका better scenario भी हो सकता है और worst scenario भी हो सकता है चार अलग-अलग और worst scenario हो सकता है चार scenario में ने लिखता है अलग-अलग सिनारियों में अलग-अलग कैस्ट हमने यह सोचा मान लीजे फॉर इक्जाम्पल अगर बेस्ट सिनारियो वह ना तो हम कैस्ट जो ना वो सेवेंटी थाउचिन हम कैस्ट कर लेगा अगर बेस्ट सिनारियो वह तो हमने सोचा कि नहीं हम तब मान के चलिए बेटर सिनारियो में 55,000 ही generate कर पाएं तेकिन अगर गूर सिनारियो हुआ तो 45,000 तो होगा अगर वर्स सिनारियो हुआ तो मान लीजे 25,000 यह चार अलग-अलग situation इसमें negative भी हो सकता है मैंने negative रखा नहीं यह चार अलग-अलग सिनारियो की भी probability 25 पर सिनारियो की भी probability 25 पर संट है बोड सिनारियो मैं कहे रहा हूं कि best scenario होने का chance 20% better scenario होने का chance 40% better scenario होने का chance चलो ठीक है 40 जादा ले ले तो 45% good scenario होने का chance 25% और worst scenario होने का chance 10 मैंने यह 100% कर नहीं मैंने बोला अलग अलग की probability मैंने दे दिया अलग-अलग situation में अलग-अलग ये probability लो ऑ एक सिंगल एकशन निकाल सकते हैं कैसे हम बोलेंगे कि 70,000 ब्हो सकता है 55 और 45 और 25 और सकता future में और इनकी probabilities दी हुई है तो probabilities को ध्यान में रखते हम expected निकाल लेंगे क्या हम बोलेंगे 70,000 का 20% 14,000 ले लिया 55,000 का 45% 24,750 ले लिया 45,000 का 25% 11,250 ले लिया और 25,000 का 10% यहनि 25,000 ले लिया तो आप बते ही therefore expected cash flow क्या होगा 14,000 plus 24,750 plus 11,250 plus 2500 कुछ गरबर होगा है 52,500 होगा मेरे ख्याद 34, 38, 39, 52,500 होगा अब एक बात बताओ मुझे मेरे मालूमे चार्टेट एक क्लाइंड मेरे पास आया क्लाइंड ने मुझे बोला कि जो मेरा प्रोजेक्ट है उस प्रोजेक्ट में मुझे बताई ना कि एक्सपेक्टेड क्यास लो मेरा हर साल क्या होगा इब बूल जाओ इंफलेशन वगेरा हमने बोला कि जो आप इन्फो दे रहें उस अपसे फर्स चेर में आपका एक्सपेक्टेड क्या इस बात की गैरेंटी दे सकतो 52,500 होगा मैं बूलूँ आ नहीं मैं गैरेंटी ने सकत पूल कर में निवान नजर आ रहें हमने तो इचार मुरूगा एक एवरेज एक्सपिक्टेड ली हमने दो सकता है तो कहने का मतलब ये रस्क है इसके अदर हम्हें पढ़ें इसके अंदर बात श्यूंपल एक और बात आपको बताता और एक और बात और एक और लेता हुघ माल लो situation ऐसा होता कि best scenario में भी cash flow 52,500 होता better scenario में भी cash flow 52,500 होता good scenario में भी cash flow 52,500 होता और versus scenario में भी cash flow 52,000 होता और ऐसे situation में जब आप cash flow निकालोगे तो 52,500 ही आएगा आएगा आप दिखलो 52510 यहीं 11,000 10,000 हो गई है 52,500 इन्टू 0.45 यह 2365 है 52,500 इन्टू 0.25 13125 है और 52,552 आप देखलो यह 52,005 विनिट है तो मैंने दो अलग information रखा देखो यहाँ पर और यहाँ पर यहाँ पर मैंने क्या बोला कि हर सिनारियो में 52,005 विनिट होगा और expected cash flow आप बताओ यहाँ पर मैं guarantee दे सकता हूँ कि 52,005 विनिट होगा जी हाँ यहाँ यहाँ पर मैं guarantee दे सकता हूँ मैं बोलूँगा कोई भी सिनारियो हो आपका 52,005 विनिट का ही cash flow यहाँ पर को risk involved है कोई भी प्रकार का risk नहीं है क्योंकि यहाँ पर every situation में same figure है कोई भी प्रकार का risk नहीं है यहाँ पर same situation है कोई भी प्रकार का यह usually पता कम होता है यह usually government bonds वगेरा में होते है जो government securities होता है government bonds होता है वो जब हम लेते तो उसे related जो में cash flow मिलते है वो fixed free मिलते है उसमें कोई भी risk का adjustment नहीं होता बहुत ही कम मिलता है risk free rate मिलता है चुमा कोई risk की नहीं usually लेकिन आप किसी भी business में project में investment करोगे तो वहाँ पर risk होगा वहाँ पर आपको इस प्रकार नहीं देखने को मिलेगा क्या तो वही आप मुझे बताईए कि यहां पर हमने देखा यहां पर मैं बता रहा हूं कोई risk नहीं है बट यहां पर मेरा risk है और यह risk क्या है कितना है वह हम निकालना भी सीखेंगे ऐसे तो मैं portfolio में आपको detail में सिखांगा रिस्क निकालना एक एक चीजों से बारे किसे हम सीखेंगे risk कैसे निकाला चाहिए तो वहां पर हम सीखते बेसिकली वारियन सीखते स्टेंडर्ड डवीशन सीखते और भी हम weights of minimum risk portfolio बहुत चीज़े सीखते हैं महापर पीटा बहुत सारी चीज़े हम सीखते हैं महापर वह हम portfolio में सीखते हैं यहां यहां पर भी कुछ कुछ चीज़े कुछ कुछ चुटी चुटी बात है जो मुझे आपको बताना है हलका फुलका में यहां पर भी ग्यान दूँगा बाकि पुलर डिटेल में portfolio में सीखेंगे यहां पर भी जितना नीड है उतना तो मैं आपको बताऊंगा आपने एक बार तो इस बात से अब संतुस्ट हो गए कि हां सर रस्क तो है यह मैं समझेंगे तो अब हम निकालेंगे रिस्क चैलकुलेशन ऑफ रिस्क इंवॉर्ड और अब आपको रिस्क निकालेंगे आप देखे चार सिचुईशन हमें दीखा 70,000 भी हो सकता है 55,000 भी हो सकता है कैस के 45,000 भी हो सकता है और 25,000 जिसका हमने एक्सपेक्टेड् कैस लूव एफिस एक्सपेक्टेड्ड कैस लो अगर हम बात करें कितना पकड़े है है कि 2000 probability है कि इतना 0.20.45 20% माला 0.20 45% माला 45 by 100 0.45 हो जाए और 0.25 0.10 यह हमारा probability हो चले तो अब मुझे आप बताईए तो इस ही हमने किया कि हमने इस ही में तो probability निकाल कि यह निकाला अब हम पता है क्या निकालते हैं Gaps निकालते हैं Gaps मतलब risk का निकालते हैं आप देखो मेरी बात सुने हमने पकड़ा है हमने तो अपने client को बता है कि देख तु जा घर तेरा expected cash flow 52,500 होगा बट रियल में 52,500 तो दिखी नहीं रहे रियल में तो 70,000 होगा या 55,000 होगा या 45,000 होगा ये 25,000 होगा तो मुझे बताई अगर हमने client को बोला है 52,500 होगा लेकिन अगर 70,000 हो जिन हो गया तो रिस्क है आप बतला भी रिस्क होता है क्योंकि यह जो हमने निकाल है यह बड़ा और छोटा figure का बीच का निकाला हमने क्योंकि यह जो जब भी आएगन expected रिस्क है कि नहीं यह रिस्क है आपर रिस्क में favorable है unfavorable है उन बाद में बात करेंगे पर रिस्क हो है देखो हमने client को बोला 52,500 विनिट बट अगर 70,000 हो गया तो gap कितने का रिस्क कितने का हम बोलेंगे सर 17,000 फाइव इनिट का गैप है चलो यह हम यहाँ पर side में लिख दे तेरा 52,500 हो गया तो अगर 70,000 हो गया तो मतलब इसमें गया फेवरेबल रिस्क है क्योंकि इसको भी हमने इसकी मदद से इन सब को बेस में लेते हुए हमने निकाला था 52,500 गया पर रिस्क है आपका लेकिन वहीं सोचो अब आपको एक बात बतारों मैं अगर मालो हम यह ले तो कोई यह पी नहीं आता बट यहां पर तो instead of 52,500 यहां पर 70 है बट हमने क्लाइंट को बताया तो कितने का रिस्क है यह भी फेवरेबल यह भी फेवरेबल नेक्स्ट हमने 52,500 क्लाइंट को बताया अगर 45,000 हो गया तो अच्छा तब भी दिखका थे तब तो अन्फेवरेबल रिस्क दिख रहा है मुझे कितने का 7,500 का अन्फेवरेबल और इसके बाद नेक्स्ट आपका 25,000 अगर हुआ मैंने तो क्लाइंट को 52,500 बताया अगर 25,000 हुआ तो 27,500 बताया अगर 25,000 हुआ तो 27,500 बताया अन्फेवरेबल दिख रहा हूं न चलो इसको मैं साइन देता हूं यहां पर यह माइनस पे रहेगा यह माइनस पे रहेगा यह प्लस में रहेगा क्योंकि जो हमने क्लाइंट को बताया एक्सपेक्टेट क्यास दो उससे जादा है मतलब प्लस का सिंबल आएगा और कम है मतलब माइनस का और आपको पते हैं यह जो रिस्क है ना यह रिस्क हमेसा जीरू आएगा अगर इसका हम आवरेज करेंगे अगर मैं प्लस माइनस को ध्यान में रखो तो आवरेज करूंगा तो जीरू आएगा आप करके देख लो 17 आप इहसान मत कर सकते हैं इसका टोटल डिवाइड वे 20% लगाँ कितना आएगा 35 मिनिट आएगा प्लस में कि दूसरा 25 मिनिट का गाप का पॉइंट 45 बगर हम करें तो कितना आएगा कि डेबल 125 यह भी अपका प्लस में रहे दूसरा 75 मिनिट नेगेटिव है इसका पॉइंट 25 जाएगा माइनस 187 नेगेटिव का 10% 2750 आप देख लो इनको प्लस वाले को टोटल करेंगे कितना आएगा 4625 आएगा माइनस वाले को भी करोगे 4625 यह आएगा प्लस माइनस गैंस जीरू ही आने वाला क्या पर जीरू आएगा क्यों जीरू आ रहे उसके पीछे भी कारण में बताते तो हो क्यों? क्योंकि आपने यह जो निकाला है अवरेश निकाला इन सभी का और यह जो कहए चौई कहीं पर बीच में इसका उपर की विल्ल होगी, कि नीची की विल्ल होगी, दोनों का आवरेश तो mandate है, कहीं कहीं न कहीं बीच का गैप है, तो उपर का गैप, नीचे का gap मिला के क्या होगा जिरू ही होगा यह आपको समझना है लेकिन मैंने जैसे आपको बताया हमें क्या करना चाहिए पते हमें यह करना है हम इन सब को plus minus माने नहीं हम सब को plus माने नहीं हम सब को risk मानेंगे तो देखा ज़े तो ऐसे भी करा जा सकता था कि हम इन सब को positive मानते वे सब को gap मानने बट जब model बनाया गए तो बोला गए कि यह से directly तो सब को favorable gap मानना सही नहीं है आप एक काम कर उसको square कर तो square करने से फाइदा क्या होता पते हैं मान लीजिए same figure सब्सक्राइब कर देंगे तो negative negative बिकम सब्सक्राइब जैसे अगर मैं 75 मिनिट मेरा नेगेटिव है इसको मैं multiply कर दू 75 मिनिट नेगेटिव माइनस माइनस sign कट हो जाएगा प्लस sign आ जाएगा तो एसी लिए हम क्या करते गैप square करते जिससे आपका माइनस का sign हट जाए माइनस का sign हट जाएगा मतलब favorable और unfavorable वाली चीज हट जाएगा तो इसके लिए में क्या करना होते है हम क्या करेंगे gap square करेंगे जो आपका gap आए न इस gaps को पते है क्या कहते है x minus x bar भी बोल सकते है यह आपके x की value है और इसे हम क्या मानते हैं पते है एक बार बोलते हैं वह बाद में आप सीख जाओगे अब फिलाल आप ऐसे समझो gap square करेंगे कि 17500 का क्या करें बताइए 17500 का कि स्क्वाइर करेंगे इंटू 17500 बहुत बड़ा फिकर आएगा 30625 0000 हमने कर आए एंट 25 बनेट इंट 25 बनेट इंट 25 बडनेट 625 75 बनेट इंट 75 बनेट 5 625 00,20 दाएज 5 मिड़ा एंट 25 बनेट 75 625 डबल चिरू डबल चिरू यह मैंने gap square निकाला तो अब इसने मैं क्या समझता हूँ देखा मैं बोलूँगा पता है मेरे लिए यही काम की चीज यह मेरे लिए काम की चीज नहीं है यही मेरे लिए variance है यही मेरे लिए risk है यह मेरे risk है जैसे मैंने बोला अलग-अलग scenario में best better good first तो जैसे मैंने अलग-अलग scenario का cash flows बताया था ना अलग-अलग scenario का cash flows से मैंने average cash flow नकाला probability लगा कि वैसे अलग-अलग scenario का मेरे risk भी आ गया तो यह जो variance है ने यह individual risk है individually अलग-अलग scenario का यही बेस्ट scenario का रस्क यह हो गया better scenario का रस्क यह हो गया good scenario का रस्क यह हो गया या लग-अलग सिनार्यों का रिस्क एक बाद बताओ जिब आपने बहुत सारे अलग-अलग कैस दो से expected cashflow निकाला था कैसे निकाला था प्रोबिलिटी लगा के इंडिविजव में प्रोबिलिटी नहीं वस्ी तपागल हो जाएगा वह जैसे तूने मुझे सिंगल क्याए था वह वैसे तो मुझे सिंगल ही इसका इमॉन बता तो उसकी लिए हम क्या करेंगे हम इसका अभरेज कर देंगे कैसे यह इंडी विज्विज्यल रिस्क में प्राविबिलिट्टी लगा देंगे तो आपका क्या आजाएगा बताईयाERO कि को में पर आवरेज रिख कंर को आवरीक सिर्जव हुआージ क क्या है बताईयाँ वारियान्स कहते हैं मैं लिख देता हूं यहाँ पर आवरेज वारियान्स पॉसी कहले है कि एज आवरेज वारियनजू और जिसम सिग्मा स्कॉाइर एक्स भी कहते है एज कि सिग्मा स्क्उाइर एक्स तो यह निय करना कुछ नहीं हमें हमें यह जो अमॉंट है इस BelowReMin बोलेंगे यह एावरेजड रिस्क होने होने प्रोबिलीटी ट्वेंट्विबलि ट्रणी पर्सेंट यह रिस्क होने की प्रोबिल can pick एक average variance निकाल लिया वही average variance हमारा क्या होगा एक सिंगल रस्क होगा average variance तो मुझे बताई यह average variance क्या है बताओ मुझे आप क्या मुझे बता सकते हो जल्दी से बताओ मुझे क्या है मुझे जल्दी से बताओ मुझे आप तो खुद बताओ मैं नहीं करूँगा इस पे क्या करोगे यह probability लगाओगे इस पे लगाओओगे into this यह into this यह into this और आपका आजाएगा जैसे इन सब में हमने प्रोबिलेटी मल्टिप्ले करके यह निकाला था वैसे gap में भी probability मल् बताओ मुझे जल्दी से बताओ मुझे लेट ना करो 15375 0000 बताया किसे नहीं यह आया एकदम अच्छे से अब हम पता हम क्लाइट को क्या बोल रहे हैं हम बता है क्लायिंट को यह बोले देख तेरह कि एक्सपेक्टेड आवरेज क्या स्लों जो है कि इस तेसे जन्य वारियोंस भी कहते हैं सिगमा स्क्वर्ड वह हम पता है क्या बता रहे हैं कि 15375 ड्स है आपको पता है क्या हुआ मैं जा रहो हो मरने के लिए वह पागल हो गया वह पांगल बात कर रहो अभिए हमारा क्या sama चोटे मुट्टे आदमी चोटा मुटा धंदा कर रहे है सेवेंटी धाउजन फिप्टी फाउजन फुटी फाउजन हमारे यह क्यास फ्लो है इसका टोटल भी कर रहे है तो उससे भी ज़्याद आप तो रिस्क बता देरो बेवस हो गया पता है यह गंटा लगा उसे उठाने में फूले मेरा क्या सोगा फिटे टू दाउजन फाउजन फाउजन फिर विनिंट यह वर आप हमें रसक बता रहे हों 15 375 0000 इतना जिन्दगी में कभी को रियल मायने में यह रिस्क था मैंने तो बोला था हम सीधा प्लस मायनस को इग्नोर करते हुए सेवंटीन थाउजिन फाइव इन त्वेट विनिट ट्वेटी विनिट सेवन थाउजिन फाइव इन और इन सब को प्लस लेके एक बार करकी भी देखते हैं एक बार मुझे बताइए अगर हम एपसुलूट टम्स में सभी को प्लस माल लेते तो ऐसा सिचुईशन में हमारा रिस्क क्या होता है इंडीविज्ट रिस्क होता है त्वेंटीन थाउजिन फाइव इन फाइव इन प्रबिलिटी लगा कि हम बता देते हैं यह आवरेज रिस्क क्या होगा तो एबार करो सेस्टीन थाउचर इन्टू रिएञा थेंटीन थाउचें फाइब मिनेट इंटू पॉयट्टर कितना आएगा का ट्वथेटीन थाउचन फाइडंट्टविनेट इन्टू पॉय DAYू इंटू पैविंटू पॉइंटू पॉयव इन आहेगा 17 bart Cameron Keylessवेग ञ correcting Chris concert यम्र्डें 750 यह आरह आपका एराउंड 9250 का अमारा रिस्क है न यह 9250 का रिस्क आता हमारा तो हम बोल देते हैं 9250 का रिस्क है लेकिन हमने यह ऐसे क्या पर ऐसा करना नहीं है कभी भी हम ऐसा नहीं करते हैं यह जो मैंने 9250 निकाला एप्रॉक्सिमेटली 9000 मानों 10 एप्रॉक्सिमेटली 10,000 का रिस्क आता अगर एप्सुलूट टम्स में लेए बट हमने स्क्वायर करके यह रिस्क निकाला यह रिस्क अपनी जगह में सही है लेकिन यह क्लाइन को क्लाइन का दिमाग गुमा देगा और इसलिए एक स्टेंडर इस फोउर्म में वह क्या कहता है पता है और यह रियल मेंusz तो यह यह आपने निकाला standard deviation क्या कहता है पता है जो आपने variance निकाला था न सिग्मा square x तो root कर दो आप क्यों root कर दो पहले आपने square किया था न root कर दो आप तो यह आपका क्या है का पता है root over 15375 0000 root कर दिया आप 15375 0000 क्या रहा है 12399 12390 अब जाके सास में तेरी सास है आपको पते हैं अब क्लाइंट बोलेगा सास में तेरी सास मिली तो मुझे सास है है ना तो अब यह को यानि हम बोलेंगे कि देख क्लाइंट चक्कर खाने की जरत नहीं है तेरा एवरेज कैस फ्लो यह फिप्टी टू थाउचिन फाइंट और तेरा रिस्क जो है वह तेरा स्टेंडर्डडाइस फॉर्म में तुझे बता दे रहे हैं है ना पढ़ोस की दियां में आपके लिए ताजा ताजा गरम गरम स्टेंडर्डडाइस फॉर्म में तेरा रिस्क जो है वन तो त्री डबल नहीं है यह हमने रिस्क बताया यह कहने का मतलब यह है आप नेगेटिव पॉजिटिव को एलिमिनेट करने के लिए आपने पहले स्क्वाइर किया और उसके जरी आपने वारियंस बताया अब यह ज घर पे बैठके इसी प्रकार से यह वाला करोगे इसका दिखना रिस्क जीरो आएगा क्योंकि इसका ग्याप जो एवरेज भी 52,000 फाई मिनिट ले रहे इसका ग्याप साबका जीरो होगा एवरेज वैरिंस जीरो आएगा इस मामले में आपका जीरो आएगा और आपको में बात बता तूँ जितना इसमें फ्लक्ट्वेशन होगा उतना जादा रिस्क होगा जितना जादा होगा उतना जादा रिस्क है उतना जादा रिस्क है आप जैसे कि अगर मैं एक आपको एक्जामपल देता हूँ आप घर पे खुद से करना एक्जाम्पल देता हूँ पैस्ट सिनारियो पे पैटर गुड और वर्स इसमें मैं क्या स्ट लो लेता हूँ फिफ्टी वन थाउजन और फिफ्री थाउजन फिफ्टी और जान बुझके में प्रॉबिलिटी अबार दूस सब का बराबर वाइफ पॉइफ पॉइफ तब का probability में बराबर लगता हूँ जिनि 51,000 प्रस 53,000 प्रस 51750 प्रस 53250 अच्छा 52,250 हो रहा है न 500,000 बढ़ाना अब 1000 किसमें बढ़ा है यह मैंने कर दिया 52,000 प्रस 53,000 प्रस 51750 प्रस 53250 प्रस 51750 आप देख लो सब में probability लगाओगी न अगर आप चलो यह भी बताई देता हूँ साथ साथ ही बताता हूँ homework नहीं देता हूँ तो आपका expected cash flow पता है कितना आएगा 52,500 है आप देख लो इसमें उसमें फर रहे रहे हैं यहाँ पर भी हमारा 52,500 आया expected cash flow पर इसमें gaps बहुत जाद है 70,000 भी हो सकता जादा 25,000 भी हो सकता कम तो risk जादा है अगर 25,000 होगा तो भरबाद हो जाएंगे 70,000 होगा तो आबाद हो जाएंगे gaps बहुत जादा fluctuation बहुत जाद है यहाँ पर दिखे gaps कम है सारे close to 52,500 है 52,000, 53,000 में close to 52,500 है यह भी close है तो आप यह समझ लीजे यहाँ पर हमने जो risk निकाला था कितना 123 double line का risk निकाला था न यहाँ पर दिखेगा risk बहुत कमाएगा 1000-2000 का maximum risk आएगा आप देख लेजाए मैं guarantee के साथ बोल सकता हूँ क्यों क्योंकि यहाँ पर gap जादा नहीं fluctuation जादा नहीं जैसे इसके लिए में एक example लेता हूँ विराड कोली का और विरंदर सेवाग का example लेता हूँ में विरंदर सेवाग भी खतरनाक हीटर था कभी 10 बनाएगा कभी 100 मार देगा है ना या फिर अगया हम रोहित सर्मा विरंदर कोली की बात करते हैं तो रोहित सर्मा भी कभी 300 बना देगा हो कभी 264 बना देगा और कभी 10 में आउट हो जाएगा बट विरंदर कोली का consistency है उसमें आप देखना वह usually क्या करता है पचास साथ सो 110 120 यह नहीं वह consistency maintain करते कि average maintain करते हैं तो अगर आपसे कोई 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 भी मैच हो का risk किस में जाता है हम बोलेंगे रोहित सर्मा में रोहित सर्मा क्या पता सेंचुरी मार देगा तो क्या पता जीरो में आउट हो जाएगा और विराट कोली का लगता है कहीं नहीं कहीं पचास साथ तो बनेंगे तो रिस्क किस में कमें विराट कोली में क्योंकि उसमें margin कमें gap कमें वैसे आप देखो यह cash flow में रिस्क कमें क्योंकि margin कमें gap कमें आपका आपका तो चलिए अभी अगर अगर हम gap निकालते हैं इस निकालेंगे देखिए गाप कितना आएगा 52000 फाइव इनट पकड़ रहे अगर फिप्टी फटीटव थाउचिन वाद तो ग्याप कितनी का माइनस वाइव इनट फिर नेक्स्ट वाले में प्लस फाइव इनट का ग्याप है नेक्स्ट वाले में माइनस से 750 का ग्याप है नेक्स्ट वाले में प्लेस से 750 यह आपका ग्याप आया अब माइनस को हटाने के लिए हम क्या करते हैं कि आप स्क्वायर कर देते थे फाइव इन्ट फाइव इनिट फाइव इनिट फाइव एफ यह 25 25 250 फाइव और यह 750 इंटू 750 फाइव इस तो फाइव डेवल जिरो कि यह आया हमारा अब इस पर हम क्या करेंगे प्रोबिब्रेटी लगा देंगे प्रोबिब्रेटी बराबर की तो मैं सिद्धे टोटल डिवाइट पर कर सकता हूं क्योंकि बराबर की प्रोबिब्रेटी इंटू पॉइंटू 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 अलग अलग करने की जरत नहीं है कर सकतो वैसे भी अंसर सेम ही आएगा क्योंकि बराबर प्रोबिब् यह आ रहे क्या दिवाइट प्वोर करेगा कौन अच्छा कर दिया ना 5510 यह पाइव लैक तस फाइव सिक्स फाइव डबल जीडू यह यह हमारा क्या होगे आवरेज बारियन्स हो किया होगा है तूट ओवर है और जीरो सिक्स तूफ फैफ जिरू कि अग्यों कितना मैंने मुलना हजार दो जर उससे भी कम है 637 है कि कि कितना कम है आप जो पहले वाले केस में आपका क्यास क्लोज था 52,000 फाइव इनिट लेकिन रिस्क था 12,399 का इस एक्जामबल में आप देखिए क्यास लो वह यह बट रिस्क आपका 637 का है जितना गाप्स कम होगा उतना रिस्क कम होगा अगर से महमौण्ट होगा तो रिस्क आपका जीरू होगा यही हमारा रिस्क जो मैंने आपको निकालना सिखा है तो मैंने statistical analysis जो मैंने आपको statistical technique समझा है इसमें मैंने probability variance और standard deviation आपको मैंने अच्छे से clear करवाया आप बताईए एकदम अच्छे से clear हुआ की नहीं हुआ आगे हम coefficient of variation सीखेंगे coefficient of variation के अंदर हम आगे further यह तो वहाँ simple है इसमें तो कुछ ही निदम ही नहीं है इसमें तो कोई tension की नहीं कोई भी tension की बात नहीं है आप मुझे बताई क्या यह लॉजिकल यह अपको समझ आया कि आपका gap जो है है न लॉजिकल यह आपको समझ में विराट इस अग्रेसी बड़ कंसिस्टेंट बड़ सेवाग सर इस जो होगा दिखा जाए हम तो ऐसे आप यह समझ लेजी हाँ पर समझ में आया कि मुझे बताओ अब अच्छे से तुम एक बार एक या दो कोशिन हम देखते हैं हमारे कोशन में के अंदर एक या दो कोशन देखना बनता हमारा पताई यह ज़र अगर clear है तो हम देखते हैं को पूलो कि यह स्क्लियर है को शिन बेंग में आना पसंद करोगे को शिन बेंग में आना पसंद करोगे हैं इलस्टेशन स्री हम देखते एक बार इलस्टेशन त्री तो इतना ही ईज़िए कुछ पूछा यहने इसमें आप से पूछा है पता है क्या एकस्रेक्टेड क्या अस्वर बता हूँ यह मैं नोठ्समें नहीं कराओंगा कोशियन में करादूँगा आप अब खुद से कॉपी में कर लेगे, अपने कॉपी में खुद से कर लेजे, देकिं, इलसीशन 3 में, मैं आज जल्दी छुटी दूँगा, पहला एक-दो ग्लास दो गंटे के करेंगे, अड़ाई गंटी का नहीं करेंगे, तो अभी ब्रेक नहीं दोगा, मैं आपको जल्दी लास करेंगे कम सिक्मम अड़ाई घंटे की तम पंद्रा मीट का प्रेक दूपा आज की दो घंटे का मेरा टार्गेट तो दो घंटी के ग्लास के साब से भी प्रेक नहीं अब ये पांच दस्मिरेट में चुटी च्टे खुड़ूंगा मैं प्रिस्टी जी का सवाल में समझ नहीं बाया चाहा कहना की बाकी और डिटेल में पोट्पोल्य में भी सीखी जाओ गया देखों इलस्टेशन भी पॉसीबल नेट कैस्ट लोस प्रोजेक्ट ए एंड बी अड़ एंड फॉस्ट यर और प्रोबिबिलिटिस और गिवन बिलो इ मैं इसकांट रेड आपका 10 है और बोड Dad अपका इनिशल इंवेस्मेंट बता दिये 1000 दोनों प्रोजेक्ट में इनिशल इंवेस्मेंट होगा 10,000 का 20% 2000 होगा 12,000 का 40% कितना होगा हर cash flow में probability लगा रहा हूँ 12, 24, 36, 4800 होगा 14,000 का 20% 2800 होगा 16,000 का 10% 1600 तो आप देखिए 6,876, 86, 92, 100, 212 ना रहे 2,000, 6,000, 8,000, 9,000, 10,400, 11,200, 12,000 आ रहे मेरे ख्यास ही है 12,000 आ रहे है बोलो हाई है न 12,000 आ अब देखिए इधर की बेकर हम बात करें 24,000 में 10% probability लगा दिया 2400 आया 20,000 में 15% का probability लगाया कितना आया 3000 आया 16,000 में 50% probability लगाया 8,000 आया 12,000 में 15% लगाया कितना आया 18,000 में 10% लगाया 800 आया हमारे जिना 5,400 18,400 आपका 2600 16,000 आएगा हमारे हम यह मान के चल रहे हैं यहां पर कि एक ही साल का यह project है one year project only है मान के क्योंकि एक साल का data दिया हुआ है और यह भी नहीं बता है कि कितने साल का project है तो मिह मान के चल रहे है वन अब मुझे बताइए 12,000 first year में हमारा expected cash flow है एक ही साल का project है 12,000 को आप एक साल back present value में खीचोंके discount rate 10% दिया हुआ है तो जीरो तियर का present value of cash inflow क्या होगा cash inflow तो मैंने 12,000 निकाल लिया और 12,000 का present value क्या होगा एक साल back कर देंगे 10% से यह आएगा 10,909 तो 10,909 मेरा present value of cash inflow होगा और initial investment मेरा 10,000 है तो NPV कितना है 909 आया तो यहाँ पर पहले वाले project में मेरा NPV आया 909 का दूसरे वाले project का अगर मैं NPV बताओ मैं बुलूँगा 16,000 का मेरा first year में cash flow एक ही साल का project है 10% अगर discount rate है तो 16,000 divided by 1.10 यह रहा 14545 और 10,000 मेरा क्या है इनिशल investment है तो यह क्या है एगा 4545 आएगा तो आप देखिए यहाँ पर दोनों में 10,000 रुपी इस investment होगा हमारा ठीक है NPV एदर 909 है और NPV एदर 4545 है तो on the basis of NPV अगर आप बोलोगे आप बताओ project A आपको ज्यादा अच्छा लागा कि project B प्रोजेक्ट B में आप देखिए margin कई गुना जाता है NPV 0 में भी project accepted होता है तो हमारा 10% तो achieve हो गई उसके अलावा एक्स्ट्रा से आपका 4545 का benefit देख रहे हैं यहाँ पर भी 10% तो achieve होगा एक्स्ट्रा से 909 का benefit देख रहे हैं दोनों प्रोजेक्ट वाइबल है बट दोनों प्रोजेक्ट में काम करें लेकिन दोनों में से अगर एक प्रोजेक्ट चुनना हो तो हम कौन सा चुनेंगे हम प्रोजेक्ट बी चुनेंगे तो यह मैं आप लोग को देता हूं self homework खुद से अपनी कॉपी में present करोगी आप IEC के style में करने की आवस सकता नहीं आप खुद से हम NPV बताने के बताएंगे प्रोजेक्ट कौन सा प्रिफरेवल है हम बताएंगे प्रोजेक्ट बी इस प्रिफरेबल युकोस NPV हायर है ना प्रोजेक्ट बी इस प्रिफरेबल और इसके लिए profitability index निकाल के भी हम बता देते हैं कुछ नहीं simple है वो हम next class में discuss करेंगी एकदम सिंपल है profitability index तो नहीं का निकाल के अब conclusion दे सकते हैं अगर आप NPV से नहीं देना चाते तो और हाला कि profitability index का तब रूल आते है जब अलग-अलग project का initial investment अलग-अलग अगर सेम initial investment है तो आप NPV से decision ले सकते हैं तो यह सब हम next class में discuss करेंगे विट लॉजिक प्रॉपर लॉजिक के साथ सब कुछ next class में अच्छे से discussion होगा कोई भी चीज़ हम छोड़ेंगे नहीं ताकि exam में कैसा भी question है नया पुराना common uncommon कोई भी नया frame question आप सभी चीज़ों को समाल सको आपका mind इतना अच्छे से clear हो जाना चाहिए कि सब कुछ आप समाल सको यहां पर मैं आपको homework दे र आपको example से इतने बहतरीन तरीके से मैं आप लोगों करवा दिया ना अब अब यह नहीं कह सकते कि सर हमसे होगा नहीं three four five आप तीन हो illustration one two तो आपका रहे गई हमने कर लिया है three four five मैंने example में इतना अच्छे से clear कर रहा है कि मैं hundred percent sure हो कि illustration three four five आप अराम से समाल होगे बताओ क कर रुक के आओगे या नहीं आओगे अब बता दीजाए कर क्या होगे कि अराम से समाल होगे तो इसनी के साथ हम आज की class को में ही समाप कर आज की class को में ही खतम करते next हम कल मिलेंगे वापस से सुबह 11 ठीक है और मैं आपको बात बता तो seventh को class नहीं होगी क्योंकि कुछ हम तो इसनाज यह आज hundred percent हो जाएगा अभी calls भी बहुत सारे टीम के में discuss कर लूँगा आज hundred percent हो जाएगा वोक्स भी हम कुछ कुछ चीजों को अपडेट कर रहें उसके बाद हम जल dispatch कर दो माइनर कुछ-कुछ error उसको ठीक कर रहे है उसके बाद हम जल dispatch कर वा देंगे ज्यादा वह वेट नहीं करें अभी फिलाल के लिए लाइव के लिए चारपा दिनों के लिए temporary चला रहे क्योंकि नहीं सॉफ्टर में जाना है वाली बात नहीं आपको एक्दम अच्छे से कहीं पर भी किसी चिज़ की परहसानी में आने नहीं इन त्री पॉर पैप का सॉफ्ट का सेंड करने क्योंकि कोशन देखें अंसर करना है तो यह मैं आपको इसका एक्स्ट्राइक देढ़ा अब है आपको कैपिटल बैजेटिंग का कोश्चन बैंक का एक्स्ट्राइक देढ़ा है ठीक है बोलो सब कुछ परफेक्ट है मैंने क्लास 11 को ली ती अभी तेक एक्सेस नहीं कुछ पंगाया होगा आप मुझे एक बार है ना टेलिग्राम कीजेगा मैंने मुझे टेलिग्राम कीजेगा 9864047095 पर मैं आज ही सॉट आउट करवा ऐसा होना तो नीचे तक किस कारण से हुआ मुझे समझ नहीं आया बट हम देख लेंगे नहीं मिला तो आज आपको दिलवा देंगे यह गोविंजी अफार की क्लास नहीं मिली है तो आप टेलिग्राम कीजेगा मुझे आज ठीक है यह टीम को भी करेट कीजेगा मिल जाएगा अगर आपने कल लिए क्लास को एक दिन 24 आउर्स में मिल जाएगा कि यह सुवं जी बैक अब मिलेगा रिकॉर्डिंग जो लाइव जो बच्चे लाइव नहीं करें उनको रिकॉर्डिंग था तो बैक आप अब करते हैं अच्छे दर्सन जी अच्छे लाइव के लिए आपने लिया था जिसने पहले लाइव एफम लाइव बैच का अगर किसी ने एंडॉल्मेंट किया था तो और पहले भी लेके क्या करते लाइव करें तो अब लोग की कोई भी क्लास मिस्ट नहीं होगी इस बात की मैं गैरंटी ले और आज तक आपको लाइव का एक्सेस भी जाएगा ताकि कल सम्सक्राइब में क्लास कर सकते तो निस्चिंद रही है टेंसन फ्री रही है एकदम निस्चिंद हो कर रिया कोई दिक्कत नहीं आए अगर मालों किसी को को दिक्कत है अभी बार वीट करना अभी मुझे मत अगर आपको रात के 8 बज़े तक रूख जाओ रात की 8 बज़े तक अगर आपको एक्सेस नहीं मिलते हैं 98640 47095 47095 में मुझे टेलेग्राम कीचेगा मैं मैं मैंक्शूर करूंगा कि आज रात के अंदर आपको कल ग्यारा बज़े जो हमारी क्लास रही है उसमें आपको द किसी को को दिक्कत नहीं आने देंगे तो आज के लिए टाटा बाइबाए एवरीवन आज के लिए समाप्त करें हम कल मिलते हैं इस अभी को बाइबाइ कह दीजाए नहीं यूटूब में नहीं होगी आगी क्लास पर ते सॉफ्टर में होगी इस नहीं लिए तो प्रतिक एक्सपायर वागेरा होगे उनको भी हम जो जो एमेंडमेंट्स हुए है वह जो भी चीज़े है वह उन सब का एक्सेसम उनको देंगे वह भी टेंसन स्वी रही है आप लोग के साथ कुछ भी कल अब इस इस के लिए निश्य इंदर चलो बाइबाइवरीवन ठीक है